Good morning, good evening, good afternoon. जब भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है। और ये जो चैप्टर है इसको मैं एक बार में ख़त्म नहीं कर, करूँगा क्योंकि काफ़ी वास्ट चैप्टर है, एक बार में शायद आपको समझ में भी नहीं आएगा, इसमें थोड़ा सा समय लग सकता है। तो इसके साथ मैं पैरेलल में कुछ और भी क्लासेस चलाऊँगा। दूसरा, आज का जो चैप्टर है बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत महत्वपूर्ण है। वो चैप्टर के बारे में काफ़ी लंबा टाइम से डिमांड भी आ रहा है, लेकिन एक सीक्वेंस होता है पढ़ाने का, तो उसी हिसाब से मैं ये पढ़ा रहा हूँ। Vol-1 का चैप्टर नंबर 8, जो बहुत महत्वपूर्ण, बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर है। चैप्टर का नाम है एक्सप्लोसिव्स, एसेसरीज एंड ब्लास्टिंग। यानी इस चैप्टर में आप लोग ब्लास्टिंग, एक्सप्लोसिव, एसेसरीज, बहुत सारे टाइप का अंडरग्राउंड ब्लास्टिंग, अलग-अलग टाइप का बारूद, बारूद से रिलेटेड मटेरियल, इन सब के बारे में पढ़ेंगे। और बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा, बहुत से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है एक्सप्लोसिव एसेसरीज एंड ब्लास्टिंग। देखिए, इस चैप्टर के बारे में आप पहले भी बहुत सारे किताब पढ़ चुके होंगे, लेकिन हम आपका डीजे देशमुख जो आपका टेक्स्ट बुक है उसको रेफरेंस लेके चलेंगे और उसका लाइन बाय लाइन समझने का कोशिश करेंगे। डीजे देशमुख का हम लोग लाइन बाय लाइन समझने का कोशिश करेंगे ताकि एक भी पॉइंट आपका इस चैप्टर से छूटे नहीं, इस चीज़ के बारे में समझते हैं। तो सबसे पहले कहा जाता है कि एक्सप्लोसिव है क्या। तो एक्सप्लोसिव के बारे में बोला गया है कि एक्सप्लोसिव या तो एक लिक्विड सब्सटेंस है या तो वो सेमी सॉलिड सब्सटेंस है। अब लिक्विड क्या होता है, सेमी सॉलिड क्या होता है, इसको समझिएगा। मान लीजिए एक बोतल में हम पानी भरे, ये क्या है, लिक्विड है, ठीक है, पानी भरे। अब इसी पानी में हम क्या डाल दिए, सत्तू डाल दिए। इस पानी में हम क्या डाल दिए, सत्तू डाल दिए। सत्तू डाल के इसको घोल दिए। घोलने के बाद 10 मिनट हम इसको ऐसे ही छोड़ दिए। अब क्या होगा, नीचे का जो हिस्सा होगा ना, इसमें आगे सत्तू सब पूरा बैठ जाएगा, गाढ़ा सत्तू। अगर आप घर में एक्सपेरिमेंट किए होंगे तो ये गाढ़ा सत्तू जो है ना, यही आपका सेमी सॉलिड कहलाता है। क्या कहलाता है, सेमी सॉलिड कहलाता है। मतलब एक तरह से आप कह सकते हैं the precipitation of any liquid substance is called semi solid. तो कुल मिलाकर के कहा जाए तो एक एक्सप्लोसिव क्या है, एक एक्सप्लोसिव एक लिक्विड या सेमी सॉलिड फॉर्म में होता है जिसको एक कार्ट्रिज का रूप दे दिया जाता है, और जब उसमें कभी भी इंस्टेंट शॉक दिया जाएगा या डेटोनेशन दिया जाएगा तो अपने आप को लार्ज वॉल्यूम ऑफ गैसेस में चेंज करेगा। किसमें चेंज करेगा, लार्ज वॉल्यूम ऑफ गैसेस में चेंज करेगा विथ हाई एनर्जी। तो यही large volume of gases sufficiently energy release करता है एक्सप्लोसिव। तो कुल मिलाकर के ये आपका केमिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में चेंज करता है। तो अगर कभी ऐसा पूछ दिया जाएगा कि what is the mechanism of explosive, तो एक्सप्लोसिव बेसिकली क्या करता है, केमिकल एनर्जी, केमिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में चेंज करता है। यानी कि कुछ कुछ केमिकल है, एक्सप्लोसिव क्या है, कार्ट्रिज हो सकता है, खुला भी हो सकता है, इसमें सेमी सॉलिड या लिक्विड सब्सटेंस भरे होते हैं, जिसमें जब आप डेटोनेशन या सडन शॉक देते हैं तो लार्ज वॉल्यूम ऑफ गैसेस में अपने आप को चेंज करता है। यानी कुल मिलाकर के अपना कॉमन भाषा में बोला जाए तो इसमें जब बारूद में चिंगारी पड़ेगा तो ये फूट जाएगा, फूटेगा तो भड़ाम से ब्लास्ट करेगा, तो बहुत दूर तक इसका एनर्जी जाएगा, जिससे तोड़ फोड़ करेगा। पत्थर के नीचे घुसा दिए तो पत्थर तोड़ देगा, जमीन के नीचे घुसा दिया जमीन फाड़ देगा, तो ये चेंज करेगा। तो बेसिकली इसके अंदर बहुत सारे केमिकल भरा होता है, यानी इसके अंदर में क्या है, केमिकल एनर्जी है, और ये अपने आप को मैकेनिकल एनर्जी में चेंज करता है। तो what is the mechanism of explosive? Chemical energy को चेंज करता है मैकेनिकल एनर्जी में, यही इसका मैकेनिज्म है। ठीक है, चलिए अब आदि आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं materials, materials of explosive. Explosive में आखिर क्या-क्या मटेरियल्स भरे होते हैं, अब इसके बारे में थोड़ा सा समझते हैं। तो देखो यार, इसके बारे में मैं एक वीडियो बनाया हूँ बहुत डिटेल में, मैं एक काम करूँगा उस वीडियो को आपको भेज दूंगा, लेकिन फिर भी मैं आपको यहाँ पे समझा दे रहा हूँ। देखो, एक तो होता है कंबस्टेबल मटेरियल। क्या होता है? कंबस्टेबल मैटर। पहला नंबर पे आता है कंबस्टिबल मटेरियल। मटेरियल्स को हम लोग कह सकते हैं कंस्टिट्यूएंट ऑफ एक्सप्लोसिव। क्या कह सकते हैं? कंस्टिट्यूएंट ऑफ एक्सप्लोसिव। यानी एक्सप्लोसिव अगर बनता है तो किस किस चीज़ से मिलके बनता है। फॉर एग्जाम्पल हम कहेंगे चाय किससे किससे मिलके बनता है, तो आप बोलिएगा कि चीनी डालते हैं उसमें, दूध डालते हैं उसमें, चाय पत्ती डालते हैं उसमें, हाँ, अदरक डालते हैं उसमें, ठीक, इलायची डालते हैं उसमें, है ना, पानी डालते हैं इसमें। तो ये सब क्या है, ये सब कंस्टिट्यूएंट है, इस इस चीज़ से मिलके बनता है। अब अलग-अलग प्रोपोर्शन होगा सर। आप अगर बोलेंगे कड़क चाय बनाओ तो कड़क चाय में चाय पत्ती ज़्यादा डालेंगे, आप बोलेंगे अदरक कूट के चाय बनाओ तो अदरक ज़्यादा डालेंगे, आप बोलेगा इलायची ज़्यादा डालो तो इलायची ज़्यादा डालेंगे। तो अलग-अलग टाइप का आदमी का अलग-अलग शौक होता है। बिल्कुल इसी तरह से बारूद भी बनाया जाता है। बारूद आपको ओपन कास्ट में यूज़ करना है अलग टाइप का बनेगा, अंडरग्राउंड में यूज़ करना है अलग टाइप का बनेगा, मिक्स्ड माइंस चलाना अलग टाइप का बनेगा, ओपन कास्ट में हार्ड स्टार्टर है अलग टाइप का बारूद का इस्तेमाल होगा, ओपन कास्ट में स्लरी वाला है मतलब, अ, क्रैक वाला स्टार्टर है अलग टाइप का एक्सप्लोसिव का इस्तेमाल होगा, ओपन कास्ट में पानी भरा हुआ है वहाँ पे बारूद का इस्तेमाल करना अलग टाइप का बारूद का इस्तेमाल होगा। तो बेसिकली कंस्टिट्यूएंट यही सब होते हैं, लेकिन उसका अलग-अलग प्रोपोर्शन होता है, कुछ अलग-अलग केमिकल मिलाते हैं, ठीक है, तो उससे अलग-अलग बनता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे अगर हम बोलेंगे कि चाय बनाइएगा लेकिन हमको सुगरो है, सुगरो यानी हमको शुगर है, चाय बनाइएगा तो चीनी मत डालिए, तो हम क्या किए, चीनी को हटा दिए। इसी तरह से जब स्लरी एक्सप्लोसिव का इस्तेमाल करेंगे या कुछ और एक्सप्लोसिव का इस्तेमाल करेंगे तो उसमें एक केमिकल की जगह उसका काम करने वाला दूसरा केमिकल इस्तेमाल होगा, ठीक है, है ना। जैसे अगर आपको मीठा पीने का शौक है, चीनी नहीं है घर पे, तो आप इसमें गुड़ डाल दीजिएगा, ठीक, शक्कर के जगह पे आप इसमें गुड़ डाल दीजिएगा। अगर आपके पास दूध नहीं है गाय वाला, तो आप भैंस का दूध डाल दीजिएगा। आपके पास भैंस का दूध नहीं है तो पाउडर वाला दूध डाल दीजिएगा, अमूल दूध दूध डाल दीजिएगा, पाउच वाला दूध डाल दीजिए। तो भैया डालते तो है ना सामान, तो काम सबका सेम है, लेकिन अलग अलग केमिकल का इस्तेमाल किया जाता है। इसी तरह से जो एक्सप्लोसिव का मटेरियल होता है, जो एक्सप्लोसिव का मटेरियल होता है, उस मटेरियल में जो कुछ मटेरियल है उसके बारे में आपको बताता हूँ। पहला मटेरियल है कंबस्टिबल मैटर। कंबस्टिबल मैटर यानी एक्सप्लोसिव को अगर आप जलाइएगा तो जलाने के लिए कुछ तो चाहिए ना भाई साहब, तो जलाइएगा तो जलाने के लिए जो चीज़ चाहिए होता है उसको बोलते हैं कंबस्टिबल मैटर। कंबस्टिबल मैटर का मतलब होता है जो जलता है, जो जलता है उसे कहते हैं कंबस्टिबल मैटर। जैसे वुड मिल, वुड मिल का मतलब क्या होता है, लकड़ी का बुरादा। कोनो फर्नीचर दुकान में जाइएगा तो देखिएगा बहुत पतला पतला लकड़ी का बुरादा रहता है, तो बिल्कुल ऐसे ही बारूद में बुरादा भरा जाता है। या तो ये भर सकते हैं, या तो हम फाइबर भर सकते हैं, जैसे जूट होता है ना, जूट, हाँ कॉटन, उसको भर सकते हैं, या तो हम सल्फर भर सकते हैं, या तो हम चारकोल भर सकते हैं, ठीक है। इनमें से कोई भी चीज़ को हम भर सकते हैं। तो कंबस्टिबल मैटर में आप वुड का इस्तेमाल करेंगे, वुड मिल का, फाइबर का, सल्फर का, चारकोल का, कोई भी चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। सबका काम एक ही है, जलेगा। सबका काम यही है, जलेगा। गाड़ी चलाते हैं, पेट्रोल डालते हैं, पेट्रोल जलता है तो गाड़ी चलता है। इसी तरह से एक्सप्लोसिव में कंबस्टिबल मैटर होता है, यानी वुड मिल जलेगा। जलने वाला कोई चीज़ होना चाहिए ना, तो वो है wood mill, fibre, sulphur, charcoal, ये सब क्या है, ये सब बेसिकली जलने वाला चीज़। चलिए आते हैं दूसरा नंबर। दूसरे नंबर पे आता है ऑक्सीडेशन एजेंट, या फिर इसको हम कह सकते हैं oxidising agent. Oxidising agent, oxidising agent क्या होता है, जब कोई चीज़ को हमको ऑक्सीजन देना होता है तो हम ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का इस्तेमाल करते हैं। अब बारूद को आप होल के अंदर में डाल रहे हैं, उसके बाद उसका स्टेमिंग कर दे रहे हैं, तो ऑक्सीजन वहाँ तक तो नहीं पहुँचेगा, तो फिर ऑक्सीजन होना तो चाहिए ना केमिकल में, तो केमिकल में ऑक्सीजन रहेगा तभी तो वो जलेगा ना। हम लोग जानते हैं कोई भी चीज़ को जलने के लिए कम से कम बारह दशमलव एक प्रतिशत ऑक्सीजन होना चाहिए, तो इतना ऑक्सीजन तो हमको देना पड़ेगा। तो कैसे देंगे बारूद के अंदर? बारूद तो पैक रहता है प्लास्टिक से, ऊपर से रैपर से, तो इसीलिए इसमें हम लोग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट डालते हैं। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बेसिकली क्या होता है, नाइट्रेट कंपाउंड। जैसे एग्जांपल देखिएगा तो सोडियम नाइट्रेट, और एग्जांपल देखिएगा अमोनियम नाइट्रेट, और एग्जाम्पल देखिएगा तो आपका पोटासियम नाइट्रेट। तो basically nitrate compound generally oxidising agent का काम करते हैं। किसका काम करते हैं? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम करते हैं नाइट्रेट कंपाउंड। और ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के पहले हमने क्या पढ़ा है? हमने पढ़ा है कंबस्टेबल मैटर। कंबस्टेबल मैटर क्या होता है? जो जलता है, जैसे वुड मिल, जैसे फाइबर, जैसे सल्फर, जैसे चारकोल। इसी तरह से ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होता है? जो ऑक्सीजन सप्लाई करता है, जो कि नाइट्रेट नाइट्रेट कंपाउंड जनरली है, है ना, जैसे सोडियम नाइट्रेट, जैसे पोटासियम नाइट्रेट, जैसे अमोनियम नाइट्रेट। ये सब क्या है? ये सब ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ऑक्सीजन सप्लाई करता है तो बारूद को। अब तीसरा नंबर पे आता है स्टेबलाइजर। स्टेबलाइजर, स्टेबलाइजर क्या होता है आप समझिएगा। अब बारूद है भैया, बारूद में पचास गो केमिकल आप डाले हैं, है ना, तो अब पचासों केमिकल आपस में अगर रिएक्शन करेगा तो फूट जाएगा। मान लीजिए हम क्लोरीन डाल रहे हैं, फिर कुछ और डाल रहे हैं, फिर कुछ और डाल रहे हैं, तो ये तीनों को डालते डालते हो सकता है बारूद ब्लास्ट कर जाए, तो ये तो समस्या वाली बात हो गई, है ना। या आपस में रिएक्शन ना कर जाए, ये भी दिक्कत है ना। अगर हम इतना कुछ डालें तो आपस में रिएक्शन ना कर जाए, इसके लिए हम क्या डालते हैं? स्टेबलाइजर डालते हैं। स्टेबलाइजर जनरली क्या होता है? कार्बोनेट कंपाउंड होता है। क्या होता है? कार्बोनेट कंपाउंड होता है। एग्जाम्पल के तौर पे आप देख सकते हैं, किताब में भी दिया होगा, मैग्नीशियम कार्बोनेट, मैग्नीशियम कार्बोनेट। और एग्जाम्पल ले लेते हैं, चलो मैग्नीशियम कार्बोनेट के साथ एक जो बहुत ही महत्वपूर्ण एग्जाम्पल है वो है कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट। अब सवाल यह है कि इतना याद कैसे रहेगा? तो देखो यार, इसको ना बार बार आपको रिवीजन करना पड़ेगा। हम जब आपको पढ़ा रहे हैं ना, तो आप कोशिश कीजिए एक तो कॉपी और कलम लेके बैठिए और जैसे जैसे हम लिखते जा रहे हैं वैसे वैसे लिखते जाइए। इससे क्या होगा, पहले तो आप किताब भी पढ़िएगा आपस अपने से, और इस चीज़ को जब आप पढ़िएगा तो आपका दिमाग में सब डाटा थोड़ा बैठेगा। तो ये सब डाटा हल्का फुल्का याद होना ज़रूरी है, पूरा एग्जैक्ट नहीं बट हल्का फुल्का याद होना ज़रूरी है। आज का जो दौर चल रहा है कंपटीशन वाला, है ना, कुछ कहा नहीं जा सकता है कि क्या पूछेगा भाई साहब। गेट का क्वेश्चन पूछ दे रहा है यार लड़का लोग से, तो अब तो अलग ही बात है। तो मटेरियल ऑफ एक्सप्लोसिव में आपने अभी तक क्या पढ़ा? आपने पढ़ा कि अलग-अलग टाइप का मटेरियल होता है। इसमें कंबस्टिबल मटेरियल होता है जो जलता है, जैसे लकड़ी का बुरादा हो गया, फाइबर हो गया, सल्फर हो गया, चारकोल हो गया। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जो ऑक्सीजन सप्लाई करता है, इसमें जनरली नाइट्रेट कंपाउंड होता है, जैसे sodium nitrate, ammonium nitrate, potassium nitrate. Stabiliser क्या होता है, जो आपस में जो बहुत सारे केमिकल हम मिला के रखें एक्सप्लोसिव में, तो आपस में रिएक्शन ना कर जाए, उसके लिए इसमें स्टेबलाइजर डालते हैं। स्टेबलाइजर आपका कार्बोनेट कंपाउंड होता है, जैसे मैग्नीशियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट। ठीक, यहाँ तक आप पढ़ें। चलिए हम लोग अगला स्लाइड लेते हैं, इसको आप चाहें तो नोट कर सकते हैं, ठीक है, इसको आप चाहें तो नोट कर सकते हैं।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अब चौथा जो कंपाउंड आता है जिसको इस्तेमाल करते हैं वो आता है anti setting, anti setting agent. Anti setting agent क्या होता है ये समझते हैं। देखो यार, हम एक्सप्लोसिव को बनाएं, एक्सप्लोसिव को बनाने के बाद हम चाहते हैं कि ये तीन महीना तक खराब ना हो। तो अब तीन महीना तक खराब ना हो, इसमें हम क्या किए, इसमें हम सेमी सॉलिड टाइप का सब्सटेंस डालें, सेमी सॉलिड टाइप का। तो अब क्या होता है, अब कभी-कभी क्या होता है ये जम जाता है। ये क्या होता है, ये जम जाता है। तो ये जमे नहीं, उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, कुछ केमिकल डालते हैं, उसी को कहते हैं एंटी सेटिंग एजेंट। तो मतलब जो एक्सप्लोसिव का कार्ट्रिज है या एक्सप्लोसिव स्लरी फॉर्म में है, वो जम के कड़ा पत्थर चट्टान ना बन जाए, खराब ना हो जाए, उसके लिए हम लोग इसमें क्या डालते हैं, एंटी सेजिंग एजेंट डालते हैं। तो इसको आप कह सकते हैं to prevent caking of salts. इसमें बहुत सारे केमिकल साल्ट्स मिलाते हैं, इसीलिए to prevent caking of salt हम लोग क्या करते हैं, एंटी सेटिंग एजेंट डालते हैं। एंटी सेटिंग एजेंट क्या करते हैं, डालते हैं, ठीक है। एंटी सेटिंग एजेंट का यहाँ पे एग्जांपल नहीं दिया है तो अच्छी बात है, आपको रटना भी नहीं पड़ेगा। अब आते हैं पांचवा नंबर पे, इसको बोलते हैं सेंसिटाइजर, सेंसिटाइजर्स, ठीक है। सेंसिटाइजर क्या होता है समझते हैं। मान के चलिए कि आपको बारूद दे दिया गया, बारूद लेके माइंस में जा रहे हैं, चलते चलते आपका भगवान न करे ठेस लग गया और जो बारूद है वो कड़ा चट्टान से टकरा गया, तो अब तो फूट जाना चाहिए भाई बारूद को, बारूद में तो बहुत ही सेंसिटिव केमिकल रहते हैं। तो ऐसा नहीं होता है। अगर जो पी फाइव एक्सप्लोसिव है या अंडरग्राउंड माइंस में जो बारूद का इस्तेमाल कर रहे हैं, अगर उस बारूद को आप ज़मीन में रख के उसके ऊपर चढ़ के कूदिएगा, उछलिएगा, या फिर उसके ऊपर में हॉलेज गाड़ी को पूरा उड़ा दीजिएगा, चढ़ा दीजिएगा, तब भी वो बारूद नहीं खराब होने वाला है, नहीं ब्लास्ट करने वाला है। ऐसा क्यों? जब तक उसको सडन शॉक या डेटोनेशन नहीं दिया जाएगा तब तक वो ब्लास्ट नहीं करेगा। लेकिन अगर वही वाला जो बारूद है उसमें आप इलेक्ट्रिसिटी वाला तरिया घुसेड़ दीजिएगा और लाइन दे दीजिएगा तार में, करंट आ जाएगा, तब वो ब्लास्ट कर जाएगा। तो मतलब सेंसिटाइजर एक ऐसा केमिकल होता है, कुछ ऐसे केमिकल मिलाए जाते हैं जो जनरली मेटलिक पाउडर होते हैं, तो इस कुछ ऐसे केमिकल मिलाए जाते हैं जो इनसेंसिटिव कर देता है बारूद को। क्या कर देता है? बारूद को इनसेंसिटिव कर देता है, ताकि टकराए तो टूटे नहीं, टकराए तो फूटे नहीं, बारूद क्या हो, फूटे नहीं। उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, सेंसिटाइजर का इस्तेमाल करते हैं। ये जनरली क्या होता है, मेटलिक पाउडर होता है। क्या होता है, मेटलिक पाउडर होता है, ठीक है। देखो यार, यहाँ तक तो आप पढ़े होंगे, कंबस्टिबल मटेरियल होता है, ऑक्सीडेशन एजेंट होता है, स्टेबलाइजर होता है, एंटी सेटिंग एजेंट होता है, सेंसिटाइजर होता है। अब कुछ कुछ किताब में दो चार को टर्म दिया हुआ है, जैसे दिया हुआ है फ्यूल डिप्रेसेंट, फ्यूल डिप्रेसेंट दिया होगा, है ना, या फिर कूलिंग, आपका कूलिंग एजेंट जिसको हम लोग कहते हैं, ये दिया होगा, ठीक है। तो ये सब है एक, दोनों एक ही चीज़। कूलिंग एजेंट क्या होता है समझिएगा, कभी-कभी क्या होता है बारूद को जब आप जलाते हैं ना, मतलब ब्लास्ट किए, ब्लास्ट करने के बाद बारूद में आग लग जाता है, और वही वाला आग अगर सीओ गैस है, मतलब सी एच फोर है, गर्म गैस है, तो वो तो विस्फोट कर देगा भाई साहब। तो इसीलिए कूलिंग एजेंट डालते हैं। कूलिंग एजेंट क्या करता है, बारूद जैसे जलेगा ना, बारूद जैसे जलेगा, जलते साथ बारूद को ठंडा भी कर देगा। जैसे जला, बारूद का काम हो गया, फोड़ तोड़ फोड़ जो करना था कर लिया, उसके बाद बारूद का जो कार्ट्रिज है उसको तुरंत ठंडा कर देगा। इसके लिए हम लोग उसमें कूलिंग एजेंट डालते हैं, ठीक है। तो फ्यूल डिप्रेसेंट भी इसी को कहते हैं, कूलिंग एजेंट भी इसी को कहते हैं। यहाँ तक ध्यान हो गया होगा। कुछ कुछ किताब में दिया है, आपका टेक्स्ट बुक में नहीं दिया है। चलिए अब एक बार हम फटाक से रिवीजन मार लेते हैं सबको। तो हमने आपको क्या बताया शुरू से अभी तक, हमने आपको बताया कि एक्सप्लोसिव का जो मैकेनिज्म होता है वो होता है केमिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में चेंज करता है, ठीक, ये चीज़ आपने पढ़ा, ठीक। इसके बाद हमने आपको बताया कंस्टिट्यूएंट, जिसको हम मटेरियल भी कह सकते हैं, ऑफ एक्सप्लोसिव। तो मटेरियल ऑफ एक्सप्लोसिव में आपने क्या पढ़ा, आपने सबसे पहले पढ़ा कंबस्टिबल मैटर। कंबस्टिबल मैटर, इसमें आपने पढ़ा कि जो जलता है उसे बोलते हैं कंबस्टिबल मैटर, जैसे वुड मिल, जैसे सल्फर, जैसे फाइबर, जैसे चारकोल, ये सब था आपका वुड मिल में। दूसरा में हमने आपको पढ़ाया ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, इसमें आपने क्या पढ़ा, जो नाइट्रेट कंपाउंड होते हैं वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं, जैसे potassium nitrate, sodium nitrate and ammonium nitrate, ammonium nitrate, ये सब क्या है आपका ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। फिर आपको हमने क्या पढ़ाया, हमने पढ़ाया स्टेबलाइजर के बारे में। स्टेबलाइजर के बारे में हमने पढ़ाया, ठीक है। स्टेबलाइजर में हमने क्या बताया, स्टेबलाइजर में हमने बताया कि ये स्टेबल करके रखता है। इसमें जनरली क्या होता है, कार्बोनेट कंपाउंड होता है। किसका, कार्बोनेट कंपाउंड, जैसे कैल्शियम कार्बोनेट हो गया, आपका मैग्नीशियम कार्बोनेट हो गया, ठीक है। तो ये सब आपका स्टेबलाइजर में आता है। फिर हमने आपको बताया anti setting agent, anti setting agent, इसमें केमिकल का नाम नहीं दिया है बुक में। तो ये क्या है, केकिंग को प्रिवेंट करता है। केकिंग को क्या करता है, प्रिवेंट करता है, मतलब जमने नहीं देता है। फिर हमने आपको पढ़ाया सेंसिटाइजर। सेंसिटाइजर, सेंसिटाइजर में बताया कि आपस में रिएक्शन ना कर जाए, इसके लिए इसको लगाया जाता है। इसमें जनरली मेटलिक पाउडर जो होते हैं वो इस्तेमाल किए जाते हैं। अब एक काम कीजिए, अब इसको आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, या चाहे तो आप इसको अच्छे से, एक सेकेंड, हाँ, इसको चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, चाहे आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, जैसा आपको ठीक लगे, ठीक है, जैसा आपको ठीक लगे आप इसको रटने के लिए, याद करने के लिए लिख सकते हैं। चलिए भैया अब आगे बढ़ते हैं फटाफट। देखो बारूद का ना कुछ प्रॉपर्टी होता है, ठीक है, प्रॉपर्टीज ऑफ एक्सप्लोसिव। बारूद का कुछ प्रॉपर्टी होता है, जैसे गाड़ी है, गाड़ी कुछ प्रॉपर्टी होता है सर, गाड़ी बहुत फास्ट चलता है, गाड़ी का माइलेज देता है, गाड़ी में आप बैठ के जा सकते हैं, तो उसी तरह से कुछ प्रॉपर्टी होता है एक्सप्लोसिव का, ठीक। क्या प्रॉपर्टी होता है भाई? सबसे पहला प्रॉपर्टी है स्ट्रेंथ, ठीक। इसके बाद दूसरा प्रॉपर्टी है वेलोसिटी ऑफ डेटोनेशन। पहले एक बार नाम हम बता देते हैं फिर हम आगे बढ़ते हैं। इसके बाद इसका एक डेंसिटी भी होता है, हर बारूद का कुछ ना कुछ डेंसिटी होगा। वाटर रेसिस्टेंस, कुछ कुछ बारूद वाटर रेसिस्टेंस बनाया जाता है। फ्यूम कैरेक्टरिस्टिक्स, धुआं ना निकले इसका ऐसा बनाया जाता है। सेंसिटिविटी, फूट फाट ना जाए। इसके बाद है लीगल परमिशन, ठीक है, जनरली यही सब होता है। चलिए एक एक करके हम समझते हैं सबको। प्रॉपर्टी बाय एक्सप्लोसिव में मैंने आपको बताया कि बहुत सारा बारूद का प्रॉपर्टी होता है, जिसमें मैंने आपको बहुत सारा बताया, जैसे स्ट्रेंथ होता है, वेलोसिटी ऑफ डेटोनेशन होता है, डेंसिटी होता है, water resistance, fume characteristics, sensitivity, legal permission, ये सब कुछ बारूद के प्रॉपर्टी होते हैं। सबसे पहले हम आते हैं स्ट्रेंथ पे। तो स्ट्रेंथ के बारे में समझिएगा तो हम पहले प्रॉपर्टी लिख देते हैं, प्रॉपर्टी ऑफ एक्सप्लोसिव्स। सबसे पहले हमने क्या बताया, स्ट्रेंथ। स्ट्रेंथ के बारे में अभी हम क्या बता रहे हैं, तो बता रहे हैं कि जो स्ट्रेंथ होता है किसी भी बारूद का, स्ट्रेंथ का मतलब क्या है, जैसे मान लीजिए दो ठो आदमी है, दो ठो आदमी कुश्ती लड़ रहा है, तो हम देखेंगे कि एगो आदमी है पतला मरियल सा, एगो आदमी है मोटा सोटा एकदम मस्त बॉडी वॉडी बना के रखा है, तो हम बोलेंगे जो मोटका वाला आदमी है वो पतलका आदमी को उठा के फेंक देगा। तो ये क्या है सर, ये स्ट्रेंथ है मोटका आदमी का पटल पतलका आदमी की तुलना में, ठीक। तो एक तरह से इसको भी आप स्ट्रेंथ कह सकते हैं, है ना। या दूसरा आपका कोई मान लीजिए बोलेगा कि यार जानता है हम चार दिन तक भूखा रह सकते हैं, तो वो क्या है, वो उसका स्ट्रेंथ है। इसी तरह से जो बारूद होता है ना, बारूद का जो अमाउंट ऑफ एनर्जी है उसी को कहते हैं स्ट्रेंथ, अमाउंट ऑफ एनर्जी।
कितना ज़्यादा उसके अंदर में एनर्जी है उसको हम लोग कहते हैं स्ट्रेंथ। ठीक, इसको सिंपल भाषा में ऐसे समझिए कि जॉन सीना और अंडरटेकर लड़ाई कर रहा है, ठीक, तो कौन जीतेगा? जिसके पास ज़्यादा बल होगा। ठीक है, ऐसे कुश्ती में तो कुछ भी होता है डब्ल्यू डब्ल्यू ई में, मान के चलिए कि जो ज़्यादा मजबूत है वो ज़्यादा जल्दी जीतेगा। तो इसमें स्ट्रेंथ मतलब होता है अमाउंट ऑफ एनर्जी, किसके अंदर बहुत ज़्यादा ऊर्जा है, बहुत ज़्यादा एनर्जी है, वो ज़्यादा तोड़फोड़ करेगा, जिसके अंदर कम ऊर्जा है वो कम तोड़फोड़ करेगा। और स्ट्रेंथ को हम दो कैटेगरी में बांटते हैं। पहला कैटेगरी होता है वेट स्ट्रेंथ, वेट स्ट्रेंथ, और दूसरा कैटेगरी होता है बल्क स्ट्रेंथ। वेट स्ट्रेंथ क्या होता है, बल्क स्ट्रेंथ क्या होता है, समझते हैं। तो स्ट्रेंथ हम क्या बताएं, it is measure of amount of energy. ये क्या है, it is a measure of amount of energy. Amount of energy नापने का एक तरीका है स्ट्रेंथ। स्ट्रेंथ को हम दो कैटेगरी में बांटते हैं, बल्क स्ट्रेंथ और वेट स्ट्रेंथ। अगर आप कोई कार्ट्रिज का बारूद निकाल, कार्ट्रिज, अगर आप कोई कार्ड स्पेलिंग पे मत जाइएगा, ठीक है, जज्बात को समझिएगा। वेट स्ट्रेंथ में बोला गया है कि कुछ कंपनी जो है, जैसे आईसीआई इंडिया लिमिटेड है, है ना, और भी कुछ बारूद बनाने वाली मैन्युफैक्चरर वाली कंपनी है, वो सब कुछ कंपनी वेट स्ट्रेंथ में अपना बारूद को रखती है। एक से लेकर के सौ तक में लाइक डाटा रहता है। अब बोलेगा कि जो बारूद है इसका स्ट्रेंथ है तीन, तो मतलब इसका बारूद का स्ट्रेंथ कम है। किसी बारूद का बोलेगा इसका स्ट्रेंथ है नब्बे, हम बोलेंगे अरे बाप रे इसका तो बहुत ज़्यादा है यार। किसी को बोलेंगे नाइन्टी नाइन स्ट्रेंथ, किसी को बोलेंगे हंड्रेड स्ट्रेंथ। तो वेट स्ट्रेंथ बेसिकली बारूद का पावर को, बारूद का अमाउंट ऑफ एनर्जी को दर्शाता है। अगर ज़्यादा नंबर हम बता रहे हैं मतलब उसका ज़्यादा स्ट्रेंथ है, कम नंबर बता रहा है उसका मतलब उसका कम स्ट्रेंथ है। एक का वेट स्ट्रेंथ आपको याद रखना चाहिए, जो किताब में भी दिया हुआ है, ठीक है, है ना, किताब में भी दिया हुआ है। सो होता है ब्लास्टिंग जेलेटिन, ब्लास्टिंग जेलेटिन, इसका वेट स्ट्रेंथ होता है हंड्रेड। ब्लास्टिंग जेलेटिन का वेट स्ट्रेंथ कितना होता है, हंड्रेड। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो ब्लास्टिंग जेलेटिन है इसका मैक्सिमम वेट स्ट्रेंथ होता है, कितना होता है, मैक्सिमम वेट स्ट्रेंथ होता है। तो ब्लास्टिंग जेलेटिन का वेट स्ट्रेंथ कितना होता है, हंड्रेड होता है, मैक्सिमम इसका स्ट्रेंथ होता है, मैक्सिमम स्ट्रेंथ। तो जनरली क्या है, जिसको हम कार्ट्रिज का फॉर्म में रखते हैं उसको नापने के लिए, उसका एनर्जी नापने के लिए कितना ताकत है नहीं है, वो ताकतवा को नापने के लिए वेट स्ट्रेंथ का इस्तेमाल करते हैं। और जो खुला बारूद होता है ना, खुला बारूद मतलब जैसे स्लरी एक्सप्लोसिव हो गया, इमल्सन हो गया, इसको नापने के लिए हम लोग बल्क स्ट्रेंथ का यूज़ करते हैं। बल्क स्ट्रेंथ में भी नंबर होता है एक से लेकर के सौ के बीच में, तो हर बारूद का अपना अपना एक तो नंबर है, तो नंबरवा देख के हम बताएंगे कि बारूद कितना तगड़ा है, कितना फोड़ तोड़ ज़्यादा करेगा। तो स्ट्रेंथ आई होप आपको समझ में आएगा। स्ट्रेंथ क्या है, strength is the measure of amount of energy.
Strength is the measure of strength of energy, amount of energy. Strength is divided into two category, weight strength, bulk strength. Weight strength हम कार्ट्रिज वाला बारूद का करते हैं और बल्क स्ट्रेंथ खुला बारूद का करते हैं। वेट स्ट्रेंथ में एक जो चीज़ है ब्लास्टिंग जेलेटिन, उसका हंड्रेड होता है। अब बाकी बल्क स्ट्रेंथ में ऐसा कोई किताब में दिया हुआ नहीं है, तो आपको डाटा दिमाग रखने का जरूरत नहीं है, ठीक। चलिए स्ट्रेंथ आपको समझ में आ गया होगा। प्रॉपर्टी पर एक्सप्लोसिव में एक प्रॉपर्टी है स्ट्रेंथ, अमाउंट ऑफ एनर्जी को नापने का एक तरीका। Weight strength, bulk strength, weight strength cartridge वाला, बल्क स्ट्रेंथ खुला वाला, ब्लास्टिंग जेलेटिन का वेट स्ट्रेंथ हंड्रेड। यहाँ तक याद हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आपका दूसरा प्रॉपर्टी पे जाते हैं, प्रॉपर्टीज ऑफ एक्सप्लोसिव में दूसरा प्रॉपर्टी पे जाते हैं, वो है वीओडी। ओहो हो हो भाई साहब, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, और इम्पोर्टेंट है नहीं, एक और, और इम्पोर्टेंट और है, और इम्पोर्टेंट और इम्पोर्टेंट, जितना आप लगा सकते हैं लगाइएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कभी-कभी डायरेक्ट वेलोसिटी ऑफ डेटोनेशन कुछ बारूद का पूछता है, और जो कुछ बारूद का पूछता है वो यही चार लाइन में दिया हुआ है। वेलोसिटी ऑफ डेटोनेशन क्या है इसको समझते हैं। इसको समझने के लिए हम एक काम करेंगे, थोड़ा सा नेट का सहारा लेंगे, इंटरनेट का, ठीक है। तो यहाँ पे हम एक कोई भी ब्राउज़र ओपन करते हैं, यहाँ पे हम लिखते हैं वाटर, चलिए कोई भी इमेज को हम जूम करते हैं, इसको ऐसे ही पब्लिक करके नहीं डाल रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, क्रेडिट देने की ज़रूरत नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखो भैया, ये जो आप पानी देख रहे हैं, तालाब में जब आप पत्थर मारते हैं ना पत्थर, तो ये अगर पत्थर बीच में गिरा है ना तो इसके अगल बगल में ऐसा ही कुछ होता है। यानी यहाँ पे आप देखिएगा तो बहुत ज़्यादा हलचल है, इसके बाद थोड़ा और दूर में देखिएगा थोड़ा सा और कम हलचल है, थोड़ा और दूर देखिएगा तो और कम हलचल है, थोड़ा और दूर जाइएगा तो थोड़ा सा और कम हलचल है, और थोड़ा और दूर जाइएगा तो हो सकता है हलचल ही नहीं दिखाई दे आपको। बारूद भी बिल्कुल ऐसे ही काम करता है। जो बारूद फूटता है उस बारूद का स्पीड होता है एक, एक उसका जो वेव ट्रेवल करता है, बारूद जब फूटता है तो उसमें से क्या निकलता है, वेव निकलता है। इस वेव को ट्रेवल करने का एक स्पीड होता है, उसी स्पीड को हम कहते हैं वेलोसिटी ऑफ डेटोनेशन। क्या कहते हैं? Velocity of detonation. जितना ज़्यादा वेलोसिटी ऑफ डेटोनेशन होगा उतना ज़्यादा ये दूर तक पहुंचेगा, ठीक है, उतना ज़्यादा दूर तक पहुंचेगा। और जितना कम होगा उतना कम इसका एनर्जी होगा या उतना अंदर ही रह जाएगा ये, ठीक है। जैसे आप छोटा पत्थर फेंक के मारिएगा तो बहुत दूर तक नहीं दिखाएगा असर, लेकिन वही वाला बड़ा पत्थर फेंक के मारिएगा तो बहुत ज़्यादा दूर तक असर दिखाई देगा आपको। घर में बैठ के कभी ट्राई कीजिएगा पत्थर उत्थर मार के, है ना। तो ये क्या है बेसिकली वेलोसिटी ऑफ डेटोनेशन। अब कुछ बारूद का आपको वेलोसिटी ऑफ डेटोनेशन याद रखना पड़ेगा, कुछ बारूद का वेलोसिटी ऑफ डेटोनेशन क्या रखना पड़ेगा, याद रखना पड़ेगा। कुछ बारूद का वेलोसिटी ऑफ डेटोनेशन आपको याद रखना पड़ेगा। किसका किसका, चलिए हम पढ़ते हैं। वेलोसिटी ऑफ डेटोनेशन किसका किसका याद रखना है, तो याद रखिएगा हाई एक्सप्लोसिव लो एक्सप्लोसिव का कैटेगरी में हम लोग रखते हैं। तो जनरली एक बारूद का अगर हम देखेंगे, most of the high explosive permitted explosive and slurry explosive used in mines, जिसको हम लोग माइंस में इस्तेमाल करते हैं, उसका एक रेंज होता है 2500 से लेकर के 5000 मीटर पर सेकेंड। ये वेलोसिटी ऑफ डेटोनेशन जनरली होता है, जनरली जनरली माइंस में जो एक्सप्लोसिव इस्तेमाल होता है उसका हम बता रहे हैं, ये जनरल है, इन जनरल इन माइंस। लेकिन अगर आपसे पूछेगा कोई स्पष्ट स्पेसिफिक बारूद का तो आपको बताना पड़ेगा। जैसे जो बूस्टर हम इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, जो बूस्टर हम इस्तेमाल करते हैं उसका जो बारूद होता है, वीओडी होता है, बहुत ज़्यादा होता है। जैसे अगर हम बात करें ओसीजी, ओपन कास्ट जेलेटिन जिसको बोलते हैं, इसका होता है 6000 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। इसका फुल फॉर्म क्या है, ओपन कास्ट जेलेटिन का स्पेलिंग हो जाए G E L A T I N E, gelatin. Open cast gelatin जिसको हम लोग ओसीजी कहते हैं, इसका 6000 मीटर पर सेकंड होता है। और प्राइमर, प्राइमर का होता है 7000 मीटर पर सेकंड। अब ये जो चार लाइन हम तीन लाइन लिखे हैं, ये तीन लाइन तो आपको याद कर ही लेना चाहिए, एकदम याद कर लेना चाहिए, क्योंकि तीनों में से किसी का भी पूछ सकता है, डायरेक्टली पूछा हुआ क्वेश्चन है। प्राइमेक्स का क्या होता है, ओसीजी का क्या होता है, तो याद रखिएगा। देखो यार, जनरली माइंस में हम लोग 2500 से लेकर के 5000 मीटर पर सेकंड वाला बारूद का इस्तेमाल करते हैं। जनरल माइंस में कितना करते हैं, 2500 से लेके 5000 मीटर पर सेकंड करते हैं। लेकिन अगर हम बार स्पेसिफिक बारूद का करें, जैसे बूस्टर में जो ओसीजी आता है, ओसीजी यानी ओपन कास्ट जिलेटिन वाला आता है, उसका 6000 मीटर प्रति सेकंड होता है। और अगर हम प्राइमेक्स की बात करें तो 7000 मीटर पर सेकंड होता है। तो पहला लाइन ये रटना है, दूसरा लाइन ये रटना है, तीसरा लाइन ये रटना है। तीन लाइन रटिएगा, वेलोसिटी ऑफ डेटोनेशन का टॉपिक पूरी तरह से खत्म हो जाएगा, कवर हो जाएगा। तीन ठो लाइन रटना है। जनरल माइंस में जो बारूद का इस्तेमाल होता है 2500 से 5000 मीटर प्रति सेकंड होता है। ओसीजी की बात करें जो ओपन कास्ट जिलेटिन जिसको कहते हैं, उसका 6000 मीटर प्रति सेकंड होता है। और प्राइमर की बात करें तो 7000 मीटर प्रति सेकंड होता है वेलोसिटी ऑफ डेटोनेशन। ऑब्वियसली बात है, इसका हम लोग ओपन कास्ट माइंस में ही उपयोग करते हैं, अंडरग्राउंड माइंस में उपयोग नहीं करते हैं। यहाँ तक आपका क्लियर हो गया। चलिए अब आगे आते हैं, एक सेकेंड, चलिए जस्ट अ सेकेंड, चलिए अब आगे आते हैं। तीसरा नंबर पे अगर हम प्रॉपर्टी ऑफ एक्सप्लोसिव की बात करें तो वो है डेंसिटी। डेंसिटी क्या है? हर बारूद का कुछ ना कुछ गहराई होता है। आप समझते हैं, एक कंटेनर, दो कंटेनर, तीन कंटेनर, एक लीटर, एक लीटर, एक लीटर। देखो भैया तीन ठो हम डब्बा ले लिए, तीनों डब्बा एक एक लीटर का। अब हम क्या करेंगे, एक ठो डब्बा में मॉलिक्यूल जो है वो बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। दूसरा में हम क्या करेंगे, थोड़ा दूर दूर में मॉलिक्यूल को रखें, बहुत कम मॉलिक्यूल है लेकिन थोड़ा दूर दूर। और तीसरा में हम तीन चार को मॉलिक्यूल मात्र। तो अब आप गौर कीजिएगा, इसका जो इंटर मॉलिक्यूल है बहुत ज़्यादा सामने है, तो इसका आप कह सकते हैं डेंसिटी ज़्यादा है। कैसे? डेंसिटी का मतलब एक पर्टिकुलर स्क्वायर यूनिट में, एक पर्टिकुलर स्क्वायर एरिया में, मान लीजिए एक मीटर स्क्वायर का एरिया है, तो उसमें कितना मॉलिक्यूल है। अगर ज़्यादा मॉलिक्यूल है तो डेंसिटी ज़्यादा है, अगर कम मॉलिक्यूल है तो डेंसिटी कम है, अगर बहुत कम मॉलिक्यूल है तो डेंसिटी और भी कम है, ठीक है, बहुत कम है, है ना। तो यहाँ पे देखिएगा इसमें डेंसिटी ज़्यादा है, फिर इसमें है, फिर इसमें है, तो अलग-अलग टाइप का बारूद में डेंसिटी ज़्यादा होता है। अब आप मान के चलिए कि एक तो बारूद है, ठीक, इसमें हम क्या करेंगे, बहुत सारा मॉलिक्यूल बारूद का डाल दिए हैं, तो इसका ऑब्वियस ही बात है डेंसिटी ज़्यादा है, मतलब ज़्यादा बारूद डाले हैं, ज़्यादा बारूद डाले हैं, तो अब ज़्यादा बारूद डाले हैं तो ज़्यादा जोर से फूटेगा ना जी, हैं, ज़्यादा बारूद डाले हैं तो ज़्यादा जोर से फूटेगा, कम बारूद डाले हैं कम फूटेगा, ठीक। तो यही बोला गया है ज़्यादा जोर से फूटेगा, ठीक है, ज़्यादा जोर से फूटेगा। तो डेंसिटी पर भी अफेक्ट करता है, तो ये भी एक प्रॉपर्टी है, ठीक है। High energy explosive the carry the energy of the shot is concentrated, desirable feature in tunneling and mining operation in hard ground. On the other hand, when the output of lump coal from the mine is important, it is advisable to low density explosive it distribute the energy along the short hole. तो आपको कभी अगर पूछेगा कि बताइए जो बारूद का इस्तेमाल आप कर रहे हैं तो आप अगर सॉफ्ट ग्राउंड में कर रहे हैं तो कौन से बारूद का इस्तेमाल करेंगे? तो ध्यान रखिएगा, डेंसिटी जिसका ज़्यादा होगा वैसा बारूद का इस्तेमाल जनरली हम लोग हार्ड चट्टान में, कड़ा चट्टान में, माइनिंग में भी कर रहे हैं तो हार्ड स्टाटा में कर रहे हैं, ठीक है। यानी low density, high density. Low density उपयोग कहाँ करते हैं? कोल में करते हैं। हाई डेंसिटी का स्टोर कहाँ करते हैं? स्टाटा में करते हैं, टनल में करते हैं। अगर स्टाटा में माइनिंग कर रहे हैं, जैसे शाफ्ट सिंकिंग कर रहे हैं, उस जगह पे करते हैं, ठीक है। लो डेंसिटी का उपयोग हम कोल वाला बारूद में करते हैं। तो low density explosive is use in coal mines, whereas high density explosive is use in strata, tunneling, shaft sinking, ऐसी सब जगह पे। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसको भी आप चाहें तो नोट कर सकते हैं। लो डेंसिटी एक्सप्लोसिव को हम टनल में उपयोग करते हैं, शाफ्ट सिंकिंग में उपयोग करते हैं, आ, मतलब लो डेंसिटी का सॉरी कोल में करते हैं, है ना, स्टाटा में करते हैं, टनलिंग में करते हैं, शाफ्ट सिंकिंग में करते हैं, ठीक है। चलिए इसको आप रट लीजिएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए, कुछ ऐसा है ज़्यादा है नहीं इसमें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आते हैं अगला प्रॉपर्टी पे। अगला प्रॉपर्टी है वाटर रेसिस्टेंस। देखो एक एक्सप्लोसिव है, एक्सप्लोसिव का नाम है स्लरी एक्सप्लोसिव। स्लरी एक्सप्लोसिव कहाँ यूज़ करते हैं? जहाँ पे बहुत पानी है, जहाँ पे जो चट्टान है, चट्टान है यानी स्टाटा है वो फटा हुआ है, क्रैक है बहुत ज़्यादा, उस जगह पे हम किस तरह इस्तेमाल करते हैं? स्लरी एक्सप्लोसिव का इस्तेमाल करते हैं। तो स्लरी एक्सप्लोसिव में वाटर रेसिस्टेंस प्रॉपर्टी अच्छा होता है। उसी तरह से अगर हम ए एन एफ ओ का बात करें तो इसमें अगर पानी डाल देंगे या थोड़ा सा भी पानी पड़ेगा तो ये बारूद गुड़ गोबर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? गुड़ गोबर। तो भैया गुड़ गोबर क्या होता है आपको पता है, मतलब बर्बाद हो जाएगा बारूद। जो बारूद है ए एन एफ ओ वो बर्बाद हो जाएगा अगर इसमें पानी पड़ेगा तो। लेकिन स्लरी एक्सप्लोसिव पानी वाला जगह पे इस्तेमाल करते हैं, तो ये वाटर रेसिस्टेंस प्रॉपर्टी को दर्शाता है। मतलब जहाँ पे हमको वाटर रेसिस्टेंस बारूद चाहिए होता है वहाँ पे हमको कुछ केमिकल मिला के उसको वाटर रेसिस्टेंस करना पड़ता है, ठीक है। जैसे कुछ कुछ बोला गया है, when blasting is to be perform under wet condition a gelatinous और स्लरी एक्सप्लोसिव शुड बी यूज्ड। तो जेलेटिसियस या स्लरी एक्सप्लोसिव कहाँ इस्तेमाल करते हैं? जहाँ पे वाटरी कंडीशन है। The higher the nitroglycerin content of explosive the better is water resistance property. तो यहाँ पे दो चार लाइन है जो हम यहाँ पे लिखना चाहेंगे और आपको कोशिश कीजिएगा कि वो लाइन को आप नोट करते जाइएगा जैसे हम लिखा रहे हैं, है ना। देखिए हम किताब से पढ़ाते ज़रूर है, लेकिन बहुत सारा पॉइंट मेरे दिमाग में इधर उधर से आता है, तो आप अगर किताब से मैच कीजिएगा हूबहू तो बहुत सारा पॉइंट अलग अलग मिलेगा आपको, थोड़ा इधर उधर से मिलेगा।
तो कोशिश कीजिएगा कि सबको नोट करते चलिए। देखो वाटर रेसिस्टेंस के बारे में हम आपको क्या बताए हैं, वाटर रेसिस्टेंस में बताएँ जैसे स्लरी एक्सप्लोसिव है, ठीक है, जेलेटिसियस वाला जो बारूद होता है, जेलेटिनियस एक्सप्लोसिव है, ये सब क्या है, ये सब high water resistance, high water resistance, ठीक है। इसके बाद ये तो हो गया एक लाइन। दूसरा लाइन इसमें क्या है, दूसरा लाइन है नाइट्रोग्लिसरीन बढ़ेगा तो वाटर रेसिस्टेंस बढ़ेगा। जितना नाइट्रोग्लिसरीन डालेंगे उतना वाटर रेसिस्टेंस होगा, जितना नाइट्रोग्लिसरीन डालेंगे उतना वाटर रेसिस्टेंस होगा, जितना नाइट्रोग्लिसरीन डालेंगे उतना वाटर रेसिस्टेंस होगा। नाइट्रोग्लिसरीन क्या होता है इसके बारे में हमको आपको हल्का आइडिया दे देते हैं। नाइट्रोग्लिसरीन को अगर आप एक डिब्बा में भर लीजिएगा, कांच का बोतल में, उसको जोर से हिला दीजिएगा, उसमें एक ठो कॉटन डाल दीजिएगा, जलने वाला मटेरियल का जरूरत पड़ता है, है ना, और कॉटन को हल्का सा जला दीजिएगा बाहर से। कोशिश ऐसा होना चाहिए जैसे बम फूटता है ना तो कैसे अगरबत्ती जोड़ देते हैं उसमें, तो ऐसे ही अगर जोड़ दिए और उसके बाद उसको पूरा अच्छे से सेक कर दिए नाइट्रोग्लिसरीन को, और किसी का घर पे फेंक के मारे तो उसका घर हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा, तबाह हो जाएगा, पता चलेगा कि एकदम लेवल ग्राउंड हो गया उस जगह पे, घर द्वार का नामो निशान नहीं रहेगा। तो ये है नाइट्रोग्लिसरीन। मतलब नाइट्रोग्लिसरीन एक हाई एक्सप्लोसिव है, वेरी हाई एक्सप्लोसिव, इसका बीओडी काफ़ी ज़्यादा होता है और इसको माइनिंग सेक्टर में इस्तेमाल करना वर्जित कर दिया गया है, खासकर अंडरग्राउंड माइंस में। नाइट्रोग्लिसरीन एक कंपाउंड है, कंस्टिट्यूएंट है, जिसको बहुत सारे अलग-अलग बारूद में डाला जाता है। माइंस और अंडरग्राउंड अगर माइंस है तो उसमें इसको प्रीफर नहीं किया जाता है, बट कुछ कंडीशन में इसको परमिशन मिला है, ठीक है। तो नाइट्रोग्लिसरीन ज़्यादा होगा, वाटर रेसिस्टेंस ज़्यादा होगा, नाइट्रोग्लिसरीन ज़्यादा होगा, वाटर रेसिस्टेंस ज़्यादा होगा। चलिए आई होप यहाँ तक आपका क्लियर हो गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे आते हैं। अब आते हैं सेंसिटिविटी। सेंसिटिविटी क्या होता है? तो देखिए बारूद जो है अगर लेके आदमी जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, अचानक से बेचारा गलती से गिर गया तो फूट जाएगा बारूद। तो नहीं फूटे इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, बहुत सारा मेटेलिक पाउडर मिला देते हैं। मेटेलिक पाउडर ये वाला आप याद कीजिएगा, तो हम आपको थोड़ा देर पहले सेंसिटाइजर जो बताए थे ना, ये वही वाला सेंसिटाइजर है। सेंसिटाइजर, मेटेलिक पाउडर, सेंसिटिविटी तीनों का आपस में कनेक्शन है, ठीक। तो हम लोग क्या करते हैं, कार्ट्रिज का फॉर्म में बारूद को रखते हैं ताकि वो ज़्यादा सेफ रहे। कार्ट्रिज वाला बारूद थोड़ा ज़्यादा सेफ होता है एज कंपेयर टू बाकी अदर, ठीक है। चलिए इसमें तो कोई ज़रूरत नहीं है कुछ लाइन इसको याद करने का।
चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्यूम कैरेक्टरिस्टिक, फ्यूम कैरेक्टरिस्टिक। अब मान के चलिए कि आप बारूद ब्लास्टिंग कर रहे हो ओपन कास्ट माइंस में, बगल में एक ठो बस्ती है, ब्लास्ट किए, ब्लास्टिंग से जो धुआं निकला वो धुआं उड़ उड़ के बस्ती में जा रहा है, बस्ती वाला सांस ले रहा है, आदमी खांस रहा है, बीमार पड़ रहा है, तो केस तो आप ही का माइंस में करेगा ना सर। इन्वायरमेंट क्लियरेंस आप ले चुके हैं, ऐसा बारूद का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो फिर आपका बारूद को बंद कर दिया जाएगा, आपका माइंस को बैन कर दिया जाएगा, ऐसा भी हो सकता है। बहुत सारा माइंस इस चक्कर में बंद हुआ है, ठीक है। तो इसके लिए फ्यूम कैरेक्टरिस्टिक अच्छा होना चाहिए, यानी आसपास में कुछ भी ऐसा है खतरा है तो हम क्या करेंगे, अच्छा फ्यूम कैरेक्टरिस्टिक वाला उपयोग करेंगे, यानी जिसमें से धुआं कम निकले या धुआं निकले भी तो खतरनाक ना हो, ठीक है, ऐसा हम इस्तेमाल करेंगे। Slurry explosive and A N based explosive are preferred to the nitroglycerin virus. क्या बोला गया है, स्लरी एक्सप्लोसिव, इसको हम प्रीफर करते हैं। क्यों भाई, इसमें से जो धुआं निकलता है बहुत बढ़िया धुआं है, खराब धुआं नहीं है। Ammonium nitrate based explosive, ammonium nitrate based explosive को हम क्या करेंगे, प्रीफर करेंगे। क्या करेंगे, प्रीफर करेंगे। नाइट्रोग्लिसरीन, नाइट्रोग्लिसरीन है ना, आखिरी बार खाली एनजी लिखेंगे शॉर्ट में। नाइट्रोग्लिसरीन क्या करेंगे, इसको हम अवॉइड करेंगे, अवॉइड करेंगे। काहे, काहे कि इसमें से धुआं निकलता है, धुआं जहरीला होता है, कोई खतरा नहीं है। तो नाइट्रोग्लिसरीन वाला जो बारूद है इसमें जो जहरीला धुआं निकलता है बड़ा खतरनाक होता है, लेकिन स्लरी एक्सप्लोसिव और अमोनियम नाइट्रेट वाला जो एक्सप्लोसिव है इसका धुआं से कौनो फर्क नहीं पड़ने वाला है। यही होता है फ्यूम कैरेक्टरिस्टिक, ठीक है। ये क्या होता है, ये होता है फ्यूम कैरेक्टरिस्टिक। जस्ट सेकेंड, चलिए तो फ्यूम कैरेक्टरिस्टिक वाला आपको पॉइंट समझ में आ गया होगा आई होप। चलिए आगे बढ़ते हैं। लास्ट वाला आता है लीगल परमिशन। यहाँ पे दो चार टर्म हम समझाना चाहेंगे आपको। C M R S, D G M S, सिम्फर, C S I R, दो चार गो टर्म है, समझिएगा। सबसे पहले सी एम आर एस और डी जी एम एस, ये दोनों का बारूद में डायरेक्ट संबंध है। अगर कोई बारूद का जांच किया जाता है तो जांच करने में सी एम आर एस का बहुत ही अहम योगदान होता है, ठीक है। सी एम आर एस का बहुत ही अहम योगदान होता है, ठीक है। चलिए आगे मिल ही जाएगा, कोई बात नहीं। इसका फुल फॉर्म होता है coal mines research station. Spelling पे मत जाइएगा, मेरे जज्बातों को समझिएगा। Coal mines research station that is called CMRS। और डीजीएमएस का आपको पता है, लिखने की जरूरत नहीं है, directorate general of mine safety. तो बेसिकली सीएमआरएस और डीजीएमएस ये दोनों मिल के कोई भी बारूद को परमिशन देता है। कैसा क्या खेला चलता है हम समझाते हैं। मान के चलिए कि आप एक तो बारूद बनाए, बारूद बनाने के बाद आप डीजीएमएस को बोले सब हमारा जो बारूद है ना एक नंबर बारूद है, इसको जलाइएगा तो बगल में बस्ती वाला अगर कितनों रहेगा तो धुआं जाएगा, तो खतरा नहीं है किसी को, ये नहीं है वो नहीं, अपना बारूद का पूरा डिंग हाँके। तो अब डीजीएमएस क्या करेगा, आपका बात सुन के थोड़ी अप्रूव कर देगा भाई कि हाँ बढ़िया आदमी बोला है, सही है बोला होगा, गलत नहीं बोला होगा, ऐसा नहीं करेगा। डीजीएमएस क्या करेगा, एक एजेंसी है सीएमआरएस, इसका काम है रिसर्च करना। तो डीजीएमएस सीएमआरएस को भेजेगा वो जो बारूद का सैंपल है, और सीएमआरएस को दे के बोलेगा कि थोड़ा जांच करके देखो तो बाबू ठीक है बारूद। तो सीएमआरएस वाला अपना टीम जो है वो अलग अलग माइंस में, ओपन कास्ट में, अंडरग्राउंड में, जहाँ अलग अलग टाइप का ब्लास्टिंग होता है, जिसके लिए प्रीफर किया गया है बारूद को, वो बारूद को उस उस जगह पे ब्लास्ट करेगा, प्रैक्टिकल देखेगा क्या धुआं है नहीं है, क्या खतरा है नहीं है, सबको एग्जामिन करने के बाद वो रिपोर्ट डीजीएमएस को सबमिट करेगा और फिर डीजीएमएस उसको लागू करेगा, ठप्पा मारेगा। तो कभी भी कहा जाए कि कोई भी इलीगल बारूद का इस्तेमाल करते हैं, अंडरग्राउंड माइंस में बारूद का इस्तेमाल करते हैं, ओपन कास्ट माइंस में बारूद का इस्तेमाल करते हैं, सबको लीगल परमिशन मिलता है। सबको क्या मिलता है? लीगल परमिशन मिलता है। विदाउट लीगल परमिशन का आप माइनिंग में बारूद का इस्तेमाल नहीं कर सकते। और लीगल परमिशन कौन देता है? DGMS and CMRS. DGMS and CMRS क्या करता है? लीगल परमिशन देता है, लीगल परमिशन देता है डीजीएमएस एंड सीएमआरएस। ठीक है, DGMS and CMRS legal permission देता है। लीगल परमिशन जनरली जो हम लोग देता है, दिया जाता है, वही वाला हम लोग यूज़ कर सकते हैं माइनिंग सेक्टर में। ठीक है, और जो परमिटेड टाइप का होता है एक्सप्लोसिव, उसमें भी कैटेगरी होता है, लीगल परमिशन में भी परमिटेड होता है। ठीक है, परमिटेड का मतलब क्या है? परमिटेड का मतलब है अंडरग्राउंड माइंस में परमिटेड। परमिटेड का मतलब क्या है? अंडरग्राउंड माइंस में परमिटेड। नॉन परमिटेड क्या है? नॉन परमिटेड क्या है? नॉन परमिटेड का है अंडरग्राउंड माइंस में यूज नहीं कर सकते। इसका मतलब ओपन कास्ट माइंस में यूज कर सकते हैं, अंडरग्राउंड माइंस में यूज नहीं कर सकते हैं, मतलब ओपन कास्ट माइंस में उसका यूज किया जा सकता है। तो परमिटेड और नॉन परमिटेड का यही मतलब है। लीगल परमिशन मिलेगा तभी उस माइंस का हम उसी बारूद का इस्तेमाल करेंगे। और बारूद कौन, डीजीएमएस और सीएमआरएस क्या करता है? लीगल परमिशन देता है किसको? एक्सप्लोसिव को, एक्सप्लोसिव को। ठीक है, यहाँ तक आपका क्लियर हो गया होगा, आई होप यहाँ तक आपका क्लियर हो गया होगा। ठीक है, चलिए एक सेकेंड, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब थोड़ा सा टॉपिक को हम डिफरेंट करते हैं। Types of explosive, topic divert होता है टाइप्स ऑफ एक्सप्लोसिव। अभी तक आपने क्या पढ़ा, अभी आपने एक्सप्लोसिव का एक एलिमेंट्री आइडिया लिया, इसके बाद आपने मटेरियल ऑफ एक्सप्लोसिव पढ़ा, मटेरियल ऑफ एक्सप्लोसिव पढ़ा। मटेरियल ऑफ एक्सप्लोसिव में अलग अलग टाइप का मटेरियल के बारे में बताएं, कंबस्टिबल मैटर होता है, oxidising agent, nitrate compound, stabiliser, carbonate, antisetting agent, caking of salt, sensitiser, metallic powder, इसके बारे में बताएं। फिर आपको हम बताएं properties of explosive, properties of explosive के बारे में बताएं, ठीक। फिर अभी हम आपको क्या पढ़ा रहे हैं, अभी हम आपको पढ़ा रहे हैं types of explosive, type of explosive के बारे में पढ़ा रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए जज्बातों पे जाइएगा, शब्दों पे नहीं। तो टाइप्स ऑफ एक्सप्लोसिव क्या है सर, अलग अलग चीज़ पर डिपेंड करता है। एक्सप्लोसिव आर ग्रुप जनरली हम लोग दो कैटेगरी, दो ग्रुप में रखते हैं। इसमें भी हाई एक्सप्लोसिव और लो एक्सप्लोसिव बारूद अलग अलग हो जाता है। हाँ जस्ट ए सेकेंड, ग्यारह बज रहा है तो थोड़ा नींद आने लगता है यार, कोई बात नहीं, आप लोग के लिए सब नौछावर है। तो देखो यार, टाइप्स ऑफ एक्सप्लोसिव में क्या हो, इसको हम लोग depending, depending upon the speed, depending upon the speed with which explosive effect in is produced. मतलब कुल मिलाकर के जो बारूद फूटता है उसके स्पीड के हिसाब से, बीओडी कह सकते हैं आप इसको एक तरह से, उसके हिसाब से उसको हम दो कैटेगरी में बांटते हैं। पहला कैटेगरी होता है लो एक्सप्लोसिव। इसका एग्जाम्पल बात करें, देखो लो एक्सप्लोसिव होता है जो आपका बहुत तेज नहीं फूटता है बल्कि धीरे धीरे फूटता है, ठीक है। तो जैसे एक इसका एग्जाम्पल है गन पाउडर। आप जो लिख रहे हैं उसको पढ़िएगा, पुलिस वाला का बंदूक में जो गोली रहता है उसमें गन पाउडर भरा रहता है। तो हमने क्या बताया, हमने बताया कि depending upon the speed with explosive effect is produced, इसके हिसाब से हम दो कैटेगरी में बांटते हैं। कुल मिलाकर के बारूदवा कितना स्पीड से फूट रहा है उस हिसाब से इसको हम दो कैटेगरी में बांटते हैं। पहला कैटेगरी होता है लो एक्सप्लोसिव। लो एक्सप्लोसिव का एक एग्जांपल है गन पाउडर। तो कभी कभी पूछता है gun powder in example of low explosive, high explosive, low density explosive, high density explosive. तो डेंसिटी एक्सप्लोसिव एक अलग ही चीज़ है, यहाँ पे हम लो एक्सप्लोसिव और हाई एक्सप्लोसिव की बात कर रहे हैं। तो gun powder, gun powder police वाला जो बंदूक चलाता है, ढिसक्याओं ढिसक्याओं करके जो फूटता है गोली, तो वही ढिसक्याओं ढिसक्याओं करके जो बंदूक रहता है उसमें जो गोली भरा होता है, उस गोली में जो बारूद है वो बारूद होता है गन पाउडर का। आप सोच के देखिए, अगर गन पाउडर किसी आदमी का जान ले सकता है तो हाई एक्सप्लोसिव का इस्तेमाल किया जाएगा तो क्या ही हल करेगा, समझ के देखिए। तो पुलिस वाला का गोली में जनरली गन पाउडर भरा होता है, लेकिन मिलिट्री वाला जो गोली होता है ना, कभी अगर आपको मिलेगा मौका तो पुलिस वाला गोली को हाथ में लेके देखिएगा और आर्मी वाला गोली को हाथ में लेके देखिएगा। आर्मी वाला गोली बहुत ज़्यादा भारी होता है, पुलिस वाला गोली थोड़ा हल्का होता है। कारण यह है क्योंकि लो एक्सप्लोसिव गन पाउडर भरा होता है पुलिस वाला गोली में, और आर्मी वाला जो गोली होता है बटालियन सब जो चलाता है वो काफ़ी भारी होता है, उसमें हाई एक्सप्लोसिव भरा रहता है, टी एन टी, अमोनियम नाइट्रेट, ये सब चीज़ उसमें डाला जाता है। ठीक है, चलिए, तो लो एक्सप्लोसिव के बारे में आपको हल्का आइडिया दे दिए हैं। चलिए अब आते हैं हाई एक्सप्लोसिव के ऊपर में। दूसरा क्या होता है, दूसरा होता है हाई एक्सप्लोसिव। हाई एक्सप्लोसिव क्या है सर? हाई एक्सप्लोसिव का कुछ एग्जाम्पल आपको याद रखना बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। जैसे अमोनियम नाइट्रेट। क्या अमोनियम नाइट्रेट से हम बारूद बना सकते हैं? जी बिल्कुल बना सकते हैं। क्या सिर्फ और सिर्फ अमोनियम नाइट्रेट से हम बारूद बना सकते हैं? नहीं बना सकते हैं। अमोनियम नाइट्रेट बारूद नहीं है, बल्कि बारूद का एक कंस्टिट्यूएंट है। बारूद का क्या है? एक कंस्टिट्यूएंट है। ठीक है, तो याद रखिएगा ये सब कंस्टिट्यूएंट है, इससे कुछ कुछ मिला देंगे तब जाके बारूद बनेगा। इसी तरह से एक आता है नाइट्रोग्लिसरीन। नाइट्रोग्लिसरीन, नाइट्रोग्लिसरीन एक बारूद नहीं है बल्कि एक एक्सप्लोसिव कंपाउंड है। इसमें कुछ कुछ चीज हम मिला देंगे तो ये बारूद का रूप ले लेगा, तो नाइट्रोग्लिसरीन। इसके बाद होता है ट्राई नाइट्रो टॉल्विन, इसको हम लोग बोलते हैं टी एन टी। ठीक है, टी एन टी। इसके बाद कुछ और भी नाम लिख रहे हैं, स्पेशल जेलेटिन, ठीक, स्लरी एक्सप्लोसिव भी एक हाई एक्सप्लोसिव है जी बिल्कुल, स्लरी एक्सप्लोसिव्स। तो ये सब क्या है, ये सब हाई एक्सप्लोसिव का कुछ एग्जाम्पल है। हाई एक्सप्लोसिव का क्या है, एग्जाम्पल है, ठीक है, है ना।
लो एक्सप्लोसिव हाई एक्सप्लोसिव का एक एग्जाम्पल है। तो अब इसको आप चाहें तो नोट कर सकते हैं एग्जाम्पल को, है ना, आपके लिए आसान रहेगा। लेकिन हम एक काम करते हैं, हम इसको बहुत ही सिंपल तरीके से समझाते हैं। एक तरफ है लो एक्सप्लोसिव, एक तरफ है हाई एक्सप्लोसिव, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। लो एक्सप्लोसिव का जो स्पीड होता है वो स्लो होता है, हाई एक्सप्लोसिव का जो स्पीड होता है वो फास्ट होता है। लो एक्सप्लोसिव क्या होता है? लो एक्सप्लोसिव में जनरली आपका इग्निशन जो होता है, इग्निशन स्पेलिंग पे मत जाइएगा, इग्निशन को हम लोग फ्लेम से देते हैं, ठीक है, इग्निशन हम लोग फ्लेम से देते हैं, जबकि इसमें हमको क्या देना पड़ता है, हाई में आपको डेटोनेशन देना पड़ता है, जिसको आप डेटोनेटर से देते हैं। किसके हेल्प से देते हैं? डेटोनेटर से देते हैं, डेटोनेटर, या इसके जगह पे आप कोड वोड इस सब का एग्जाम्पल ले सकते हैं। तीसरा क्या डिफरेंस है, ये कुछ इसका बेसिक ठीक है, सेटरिंग इफेक्ट होता है और वो आपका, ठीक है। चलिए देख लेते हैं एक बार हम फटाफट। एक आपका सेटरिंग इफेक्ट प्रोड्यूस करता है, ठीक है, एक आपका सेटरिंग इफेक्ट नहीं दिखाता है, है ना। चलिए लो एक्सप्लोसिव का कुछ एग्जांपल हम क्या बताए थे, गन पाउडर, ये इसका एग्जांपल था। हाई एक्सप्लोसिव का एग्जांपल था ammonium nitrate, nitroglycerine, trinitrotoluene, slurry explosive, एक ये सब क्या था एग्जाम्पल इसका था। हाई एक्सप्लोसिव में क्या होता है, एक तीसरा नंबर का एग्जाम्पल है। चौथा नंबर में शटरिंग इफेक्ट शो करता है, शटरिंग इफेक्ट, ठीक है, जबकि इसमें जो है ये गोटा गोटा पत्थर रहता है, गोटा गोटा मतलब बड़ा बड़ा पत्थर टूटता है। इसमें क्या होता है, बड़ा बड़ा पत्थर टूटता है, मतलब बड़ा बड़ा टुकड़ा में टूटता है, छोटा छोटा टुकड़ा नहीं हो पाता। लो एक्सप्लोसिव हाई एक्सप्लोसिव का बीच में यही डिफरेंस है जो हम आपका लिख के एक साथ बता रहे हैं। आप चाहे तो इसको नोट कर सकते हैं, आपका मर्जी है। बाकी आगे बढ़ते हैं हम लोग, एक भी पॉइंट हम नहीं छोड़ रहे हैं। देखो यार, अभी डीजे देशमुख का वॉल्यूम वन का चैप्टर नंबर एट को हम पढ़ा रहे हैं। अभी तक जितना हम पढ़ाए हैं, आप अगर किताब से पढ़ के देखिएगा तो एक लाइन एक पॉइंट नहीं छूटा हुआ है। कोशिश मेरा यही रहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा और पॉइंट हम आपको बताएं, तो इसको बार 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 रिकैप कीजिएगा। मानते हैं एक्सप्लोसिव चैप्टर बहुत कठिन है, बहुत डिफिकल्ट है, लेकिन आज का दौर के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो डिफिकल्ट है वही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आसान वाला तो उतना है ही, डिफिकल्ट वाला ज़्यादा है। चलिए अब एक एक करके हम बारूद के ऊपर में आते हैं, गिरते हैं एक एक करके सब बारूद के ऊपर में। सबसे पहला बारूद है गन पाउडर। देखो यार, पहले तो ये समझिए कि गन पाउडर से क्या विस्फोट किया जा सकता है? जी बिल्कुल किया जा सकता है, लेकिन गन पाउडर को डायरेक्टली क्या हम माइंस में इस्तेमाल करेंगे? नहीं करेंगे।
गन पाउडर का हम लोग डायरेक्टली उपयोग नहीं करेंगे, कुछ कुछ चीज़ मिला देंगे गन पाउडर में तो एक सेफ बारूद बन जाएगा। इसमें हमको बहुत सारा चीज़ मिलाना पड़ेगा, कंबस्टिबल मटेरियल मिलाना पड़ेगा, माने कोई लकड़ी उकड़ी हमको वुड मिली या कुछ ऐसा मिलाना पड़ेगा, थोड़ा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट मिलाएंगे, नाइट्रेट कंपाउंड मिलाएंगे, कार्बोनेट वाला कंपाउंड मिलाएंगे स्टेबलाइजर के रूप में, है ना। केकिंग से बचाने के लिए हम लोग इसमें एंटी सेटिंग एजेंट डालेंगे, सेंसिटाइजर डालेंगे। ये सब मिलाने के बाद अगर हम नाइट्रो गन पाउडर से मिलाएंगे तो एक बहुत ही अच्छा बारूद बनेगा। फिर उस बारूद को हम माइंस में उपयोग करेंगे। अगर हम सिर्फ गन पाउडर को ब्लास्ट करना चाहते हैं तो बिल्कुल ब्लास्ट होगा, ऐसा नहीं कि ब्लास्ट नहीं होगा, लेकिन इसको हम सेफ नहीं कह सकते कि खाली गन पाउडर का इस्तेमाल करेंगे तो गन पाउडर सेफ है। गन पाउडर में भी कुछ ना कुछ केमिकल मिला होता है, जनरली तीन केमिकल से मिलकर बनता है। सबसे पहले आता है चारकोल। चारकोल होता है पंद्रह प्रतिशत, इतना रटने का जरूरत नहीं है, है ना, कि इतना इतना परसेंट होता है, एक मोटा मोटी हम आइडिया के लिए आपको बता रहे हैं, ठीक है, इसको रटने का जरूरत नहीं है। पोटासियम नाइट्रेट, तो एक बार हम आपसे पूछते हैं, अगर आप बता सकते हैं तो बताइएगा, ये जो पोटासियम नाइट्रेट है ये आखिर क्या है? ऑप्शन दे रहे हैं आपको, डोंट वरी। जो पोटासियम नाइट्रेट आप देख रहे हैं ये आखिर क्या है, ऑप्शन दे रहे हैं। पहला ऑप्शन है कंबस्ट, इसको हम क्वेश्चन नंबर वन डिक्लेयर करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन का आंसर बताना है, पोटासियम नाइट्रेट आखिर क्या है? कंबस्टिबल मैटर है, जो देख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है बताइएगा, आपको आपका गर्लफ्रेंड का वास्ता बताना पड़ेगा। वन का ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा। कंबस्टिबल मैटर है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, या फिर स्टेबलाइजर है, या फिर सेंसिटाइजर है। चलिए एक बताना पड़ेगा, एक तो चुनना ही पड़ेगा। पोटासियम नाइट्रेट आपके हिसाब से क्या होगा? गन पाउडर में जो पोटासियम नाइट्रेट है ये आखिर क्या होगा? कंबस्टिबल मैटर होगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा, स्टेबलाइजर होगा, सेंसिटाइजर होगा। वन का ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा। वन का ए बी सी डी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, हम जरूर आपका कमेंट को देखेंगे स्क्रॉल करके, और आपको बताना होगा इसका क्या होगा। चलिए हम आपको बताते हैं। तो देखिए यहाँ पे नाइट्रेट लगा हुआ, और नाइट्रेट के बारे में हम आपको जब पढ़ा रहे थे पांच टू कंस्टिट्यूएंट, उसमें हम आपको बताए थे कि नाइट्रेट जो होता है वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, जैसे सोडियम नाइट्रेट, जैसे पोटासियम नाइट्रेट, जैसे अमोनियम नाइट्रेट। ये सब क्या था? ये सब आपका ऑक्सीडाइजिंग एजेंट था, यानी ऑक्सीजन सप्लाई करने का काम करता है पोटासियम नाइट्रेट। अगला सवाल, अगला सवाल, इसको हम क्वेश्चन नंबर दो डिक्लेयर करते हैं। अगला सवाल को क्वेश्चन नंबर दो डिक्लेयर करते हैं। सुन लीजिएगा सवाल, फटाक से आंसर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर टू है कि आखिर चारकोल इनमें से क्या है?
कंबस्टेबल मैटर है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, स्टेबलाइजर है, सेंसिटाइजर है। चारकोल गन पाउडर में किसका काम करेगा? चारकोल आखिर क्या है? कंबस्टेबल मैटर है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, स्टेबलाइजर है, सेंसिटाइजर। बताइएगा फटाक से। टू का ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये जो चारकोल है, सल्फर है, ये दोनों का दोनों क्या है? कंबस्टेबल मैटर है। कंबस्टेबल मैटर में हम आपको बताए थे कि जो लकड़ी का बुरादा होता है इसको आप बोलते हैं वुड मिल। चारकोल हो गया, सल्फर हो गया, फाइबर हो गया, जो जलता है बेसिकली उसको हम लोग कंबस्टेबल मैटर कहते हैं, ठीक है। चलिए, तो गन पाउडर के बारे में मैंने आपको बताया कि गन पाउडर जो होता है वो आपका कौन सा एक्सप्लोसिव है, गन पाउडर क्या है। चलिए इसको क्वेश्चन नंबर तीन डिक्लेयर करते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन डिक्लेयर करते हैं, गन पाउडर क्या है। ऑप्शन दे रहे हैं आपको, low explosive, option number B है high explosive, option number C है low density explosive, option number D है हाई डेंसिटी एक्सप्लोसिव। चलिए इसका आंसर फटाक से बताइएगा। थ्री का ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा। अगर अभी तक आप ध्यान से इस वीडियो को देखें तो हमको पूरा भरोसा है आप सही सही बताइएगा, ठीक है। बाप रे, एक घंटा हो गया, पता नहीं चला। आप लोगों के साथ टाइम का पता नहीं चलता मेरे को। <laughs> गन पाउडर क्या होगा? Low explosive, high explosive, low density explosive और हाई डेंसिटी एक्सप्लोसिव, चारों में से एक को चुनना पड़ेगा। चुनिए, तुक्का भी मार सकते हैं। थ्री का ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा। बिल्कुल सही आपका, अगर आप सही बता रहे हैं कि जो गन पाउडर होता है वो लो एक्सप्लोसिव के कैटेगरी में आता है। हाई एक्सप्लोसिव का कैटेगरी में क्या आता है? Trinitrotoluene, ammonium nitrate, nitroglycerine, ठीक है, या स्लरी एक्सप्लोसिव, ये सब हाई एक्सप्लोसिव का कैटेगरी में आता है। तो फिर लो डेंसिटी और हाई डेंसिटी एक्सप्लोसिव क्या होता है? तो कुछ बारूद ऐसे होते हैं जिनको अलग अलग कंपोजिशन से मिला के बनाया जाता है, जिसमें कंस्टिट्यूएंट जो है वो दूर दूर रहते हैं, उसको बोलते हैं लो डेंसिटी एक्सप्लोसिव, और जिसमें बहुत ही पास पास एकदम मर्ज करके रखे हैं, डेंसिटी हाई कर दिए, उसको कहते हैं हाई डेंसिटी एक्सप्लोसिव, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो गन पाउडर में हमने क्या बताया, गन पाउडर में क्या था सर? गन पाउडर के बारे में बताया मैंने। गन पाउडर एक लो एक्सप्लोसिव है, इसमें सल्फर था, इसमें चारकोल था, इसमें आपका नाइट्रेट था, पोटासियम नाइट्रेट था, पोटासियम नाइट्रेट, ठीक है। सल्फर आपका दस था तो ये पचहत्तर था, तो पचहत्तर और दस पचासी और पंद्रह मतलब पंद्रह परसेंट था, टोटल मिला के हंड्रेड परसेंट, ठीक है। चलिए अब कुछ कुछ बात गन पाउडर से रिलेटेड आपको पढ़ना होगा। क्या पढ़ना होगा? गन पाउडर को is not used in wet. Gun powder is generally हम लोग कहाँ पे यूज करते हैं, है ना, गन पाउडर को हम लोग गीला जगह पे यूज़ नहीं करते हैं, वेट प्लेस में हम लोग अवॉइड करते हैं। आई अवॉइड मतलब गन पाउडर जो है वो वेट जगह पे हम लोग इस्तेमाल नहीं करते हैं और अंडरग्राउंड माइंस में इस्तेमाल नहीं करते हैं, अंडरग्राउंड माइंस में इस्तेमाल नहीं करते हैं। गन पाउडर को अगर हम फायर करना चाहते हैं तो सेफ्टी फ्यूज से फायर करेंगे। किससे फायर करेंगे? सेफ्टी फ्यूज से फायर करेंगे, ठीक है। तो हमने आपको क्या-क्या पॉइंट बताया फिर से लिखते हैं। गन पाउडर में हमने क्या बताया, चारकोल होता है, सल्फर होता है और आपका पोटासियम नाइट्रेट होता है। चारकोल के बारे में मैंने बताया था आपका पंद्रह प्रतिशत, सल्फर था दस प्रतिशत और ये था आपका पचहत्तर प्रतिशत, ठीक है। चलिए परसेंटेज याद करने की जरूरत नहीं है, उतना जरूरत नहीं है, ठीक है। हीविंग इफेक्ट शो करता है, लो एक्सप्लोसिव है। ये क्या है सर? ये आपका एक लो एक्सप्लोसिव है, तो लो एक्सप्लोसिव है तो बाकी प्रॉपर्टी सेम है। हीविंग इफेक्ट शो करता है, हीविंग इफेक्ट शो करता है, ठीक है। चलो ये हो गया। और उसके बाद इसको हम लोग किसको gun powder is fired with the help of, चाहे तो नोट कर सकते हैं साथ ही साथ, safety fuse, safety fuse, safety fuse से इसको हम हेल्प से डेटोनेट करते हैं, ठीक है। Gun powder is not suitable for, कहाँ कहाँ सूटेबल नहीं है? सबसे पहले तो वेट प्लेसेस में, यानी जो भी गीला गीला जगह है वहाँ पे सूटेबल नहीं है। उसके बाद अंडरग्राउंड माइंस में, क्योंकि इसमें से जो धुआं निकलता है बड़ा ही खतरनाक निकलता है। तो गन पाउडर के बारे में इतना पॉइंट तो आपको याद होना माँगता है, इतना पॉइंट क्या माँगता है, याद होना माँगता है। Gun powder is fire with the help of safety fuse, कभी पूछ सकता है कि गन पाउडर को इनमें से किससे फायर किया जाता है, सेफ्टी फ्यूज से, डेटोनेटर से, डेटोनेटिंग कोड से, दो चार आलतू फालतू ऑप्शन देके तो आपको टिक मारना है। गन पाउडर को हम सेफ्टी फ्यूज के हेल्प से ब्लास्ट करते हैं। गन पाउडर सूटेबल है वेट प्लेसेस के लिए, अंडरग्राउंड माइंस के लिए। गन पाउडर में बेसिकली हेविंग इफेक्ट शो करता है। तो ये सब कुछ चीज़ें हैं, इसको आप बार बार देखिएगा तो याद हो जाएगा। कोशिश यही कीजिए कि साथ ही साथ नोट करते चलिए। चलिए आते हैं आगे। अब आते हैं क्या, नाइट्रोग्लिसरीन। तो भैया नाइट्रोग्लिसरीन को पानी में इस्तेमाल करते हैं क्या? पानी में इस्तेमाल करते हैं, इसको क्वेश्चन नंबर चार बोल रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर चार में बोलिएगा पानी में इस्तेमाल करेंगे यस या नो। आपको टिक मारना है क्वेश्चन नंबर चार का यस या नो। खाली यस या नो बता दीजिए, यस या नो, वाई और एन भी लिख सकते हैं आप शॉर्ट में, हम समझ जाएँगे। नाइट्रोग्लिसरीन को पानी में इस्तेमाल कर सकते हैं क्या, यस या नो बताइए।
जी बिल्कुल यस, इसका आंसर हो जाएगा यस। थोड़ा देर पहले हम आपको बताए थे कि नाइट्रोग्लिसरीन बढ़ेगा, पानी बढ़ेगा तो नाइट्रोग्लिसरीन बढ़ा देंगे, पानी बढ़ेगा नाइट्रोग्लिसरीन बढ़ा देंगे, तो इस सब जगह पे हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, क्यों सर नाइट्रोग्लिसरीन को क्यों यूज़ कर सकते हैं हम पानी वाला जगह पे, तो उसके पीछे का दो चार रीज़न है, चलिए हम समझाते हैं आपको। सबसे पहले तो नाइट्रोग्लिसरीन क्या है, इनसॉल्युबल इन वाटर, पनिया में घुलबे नहीं करेगा, कितनों पानी रहेगा उसे कोनो मतलब नहीं है, पानी में घुलेगा ही नहीं, नाइट्रोग्लिसरीन पानी में नहीं घुलता है, ठीक है। चलिए, इसका स्पेसिफिक ग्रेविटी, ये जनरली क्या होता है, फ्लूइड टाइप का होता है, ऑयली फ्लूइड होता है, इसको हम ऑयली फ्लूइड लिख देते हैं, मतलब चिपचिपा टाइप का तेल जैसा होता है नाइट्रोग्लिसरीन। इसका स्पेसिफिक ग्रेविटी की अगर मैं बात करूं तो 1.6 होता है, फ्रीजिंग पॉइंट होता है 13 डिग्री फ्रीजिंग। इतना डिटेल में याद करने का ज़रूरत नहीं है, बस हम इसको आपको समझाने के लिए लिखते रहें। देखो यार, इनसॉल्युबल होता है पानी में, स्पेसिफिक ग्रेविटी 1.6 होता है, फ्रीजिंग पॉइंट 13 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, पानी में घुलता नहीं है, वेरी सेंसिटिव होता है, है ना, वेरी सेंसिटिव होता है, मतलब इसको हम पटक देंगे तो फूट जाएगा, गलती से गिरा तो आदमी गया काम से, गलती से गिरा तो आदमी गया काम से, तो वेरी सेंसिटिव होता है, ये बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है, ठीक है। तो गलती से गिर गया तो आदमी गया काम से, ठीक है, यानी कि explosion by shock of any nature is very sensitive. The sensitive to shock increases with nitroglycerin freezes, और to render it suitable for industrial it must be observe by the insert material galvanized. मतलब कुल मिलाकर के कहा गया कि जब फ्रीजिंग पॉइंट अचीव कर लेगा ना 13 डिग्री सेंटीग्रेड, तब और भी ज़्यादा भयंकर हो जाएगा। जैसे जैसे ये फ्रीज होते जाएगा ना उतना ज़्यादा इसका असर बढ़ता जाएगा, ठीक है। तो जो नागिन होता है ना, इच्छाधारी नागिन, जैसे रात होने लगता है वैसे वैसे उसका ताकत बढ़ जाता है, तो वही वाला खेला है सर। फ्रीजिंग पॉइंट जैसे जैसे अचीव करने लगेगा नाइट्रोग्लिसरीन, वैसे वैसे इसका ताकत बढ़ जाएगा, मतलब नाइट्रोग्लिसरीन क्या हो जाएगा, नागिन बन जाएगा, ठीक है। चलिए, तो नाइट्रोग्लिसरीन को हम लोग यूज़ नहीं कर सकते हैं बहुत जगह पे, ठीक है, क्योंकि ये बेसिकली, अ, बहुत सारा धुआं निकालता है, जो धुआं सेफ नहीं है, है ना। बहुत सारा टाइप में यूज़ करते हैं हम लोग इसको, सेमी जेलेटिसियस में, जेलेटिसियस में, पाउडर फॉर्म में, है ना, इसको यूज़ करते हैं। लंबा टाइम तक अगर ये जलता है तो आदमी का माथा दर्द करने लगता है, ठीक है। और बाकी तो आपको बता ही दिए हैं, नॉन सेंसिटिव होता है, लो फ्रीजिंग एजेंट है, di nitroglycol N G, low freezing point agent, Profix, polar wicking, special gelatin, ठीक है। चलो तो देखो यार नाइट्रोग्लिसरीन के बारे में हल्का हम आपको फिर से बताते हैं। देखो नाइट्रोग्लिसरीन एक बारूद है क्या? नहीं, बारूद नहीं है, बारूद का कंस्टिट्यूएंट है। नाइट्रोग्लिसरीन को आप डायरेक्ट माइंस में यूज करेंगे? नहीं। नाइट्रोग्लिसरीन एक तो केमिकल है जिसको हम अलग अलग बारूद में डालते हैं, जहां हमको जितना दरकार जरूरत है उतना बारूद हम नाइट्रोग्लिसरीन डालेंगे और अपना काम चलाएंगे। खाली नाइट्रोग्लिसरीन को हम उठा लिए और चाह रहे कि हम इसे फोड़ देंगे होल, तो मेरा गलती है, बहुत बड़ा गलती है। नाइट्रोग्लिसरीन एक इनसॉल्युबल वाटर वाटर होता है, मतलब पानी में जल्दी नहीं घुलता है, इसीलिए जहाँ पे पानी वाला एरिया होता है वहाँ पे हम नाइट्रोग्लिसरीन का इस्तेमाल कर सकते हैं। स्पेसिफिक ग्रेविटी 1.6 होता है, फ्रीजिंग पॉइंट 13 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। जैसे जैसे फ्रीज होता है उतना ज़्यादा इसका सेंसिटिविटी बढ़ते जाता है। बहुत सेंसिटिव होता है नाइट्रोग्लिसरीन, तो बहुत ही संभाल के काम करना पड़ेगा, गलती से गिर गया तो आदमी क्या काम से, ठीक। नाइट्रोग्लिसरीन में भी हम लोग आजकल जो इस्तेमाल करते हैं वो लो फ्रीजिंग एक्सप्लोसिव का यूज़ करते हैं, जिसको हम लोग पोलार कहते हैं। पोलर क्या है? लो फ्रीजिंग एक्सप्लोसिव है, ठीक है। इसको हम लोग आजकल इस्तेमाल करते हैं। इसका भी बहुत सारे एग्जाम्पल है, जैसे आपका पोलार विकिंग है, है ना, पोलार आपका विकिंग वी आई से होना चाहिए, वी आई पोलार विकिंग है, तो ये सब पोलार स्पेशल जेलेटिन है, तो इसका इस्तेमाल करते हैं। देखो इतना डिटेल में चाहोगे तो पढ़ सकते हो, मेरा काम है पढ़ाना, लेकिन इसका जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो आपको याद रखना जरूरी है। कौन कौन सा पॉइंट, पहला तो इनसॉल्युबल होता है वाटर में, बर्फ़ जैसे जैसे जमता है वैसे वैसे और ख़तरनाक हो जाता है, बहुत सेंसिटिव होता है, और इसको हम लोग इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं क्योंकि इससे धुआं निकलता है, बहुत ज़्यादा धुआं निकलता है इससे, ठीक है। चलो आते हैं अगले बारूद के ऊपर। अगला बारूद है आपका अमोनियम नाइट्रेट। अमोनियम नाइट्रेट को आप शॉर्ट में लिख सकते हैं N H four N O three, ठीक है, N H four N O three ammonia का बेसिकली ये होता है। इसको हम लोग कहते हैं हाइग्रोस्कोपिक साल्ट। ओहो भाई साहब, चलो बहुत सारे टर्म आपको सीखने को मिलेगा। हाइग्रोस्कोपिक साल्ट क्या होता है समझते हैं। बेसिकली ये कुछ ऐसा साल्ट है कि इसको हम ऐसा करते हैं, समझते हैं, समझते हैं, इसको समझते हैं। एक गिलास लिए, गिलास नहीं चलो कटोरा लिए, कटोरा में पानी डाले, पानी डालने के बाद हम हाइग्रोस्कोपिक साल्ट यानी कि अमोनियम नाइट्रेट को थोड़ा सा इस पर डाल दिए। थोड़ा देर के बाद क्या होगा, थोड़ा देर के बाद जो पानी है वो पूरा का पूरा पानी जो पाउडर हम छिड़के हैं ना इसके ऊपर अमोनियम नाइट्रेट का, वो पूरा सोख लेगा सर, इसीलिए इसको कहते हैं हाइड्रोस्कोपिक साल्ट। तो अब क्या है, अगर हम अमोनियम नाइट्रेट का इस्तेमाल कर रहे हैं, कोई बारूद में अमोनियम नाइट्रेट है, अगर उसको पानी वाला होल में इस्तेमाल करेंगे तो पानी को सोख लेगा सर, तो पानी को सोख लेगा तो मेरा बारूद क्या होगा, गुड़ गोबर हो जाएगा। क्या हो जाएगा बारूद मेरा, गुड़ प्लस गोबर, मतलब बारूद मेरा बेकार हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा। इसी के लिए हम अमोनियम नाइट्रेट को पानी वाला जगह पे इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो हाइड्रोस्कोपिक साल्ट का डेफिनेशन लिख लीजिए, पानी सोख लेता है। सिंपल भाषा में समझिए, बाकी केमिस्ट्री आप पढ़ नहीं रहे। हाइग्रोस्कोपिक साल्ट का मतलब होता है पानी सोख लेता है, तो इसीलिए अमोनियम नाइट्रेट का इस्तेमाल पानी वाली जगह में नहीं होता है। ठीक है, सिंपल भाषा है। अमोनियम नाइट्रेट ये एक हाइग्रोस्कोपिक साल्ट होता है, बहुत सॉल्युबल होता है वाटर में। हाइग्रोस्कोपिक साल्ट का मतलब होता है बहुत ज़्यादा सॉल्युबल, पानी सोख लेता है तो अभी से बात है सॉल्युबल ही है। और कंपेरेटिवली बहुत सेफ होता है handle as compare to nitroglycerin, तो सेफ ही होता है, है ना। ये बेसिकली लो एक्सप्लोसिव की तुलना में, यानी गन पाउडर की तुलना में थोड़ा ज़्यादा मजबूत होता है, बताने की जरूरत नहीं, हाई एक्सप्लोसिव का एग्जाम्पल है तो। It is not as powerful as nitroglycerin and is difficult to detonate by itself by the help of detonator, but it can be detonated by booster of high cartridge. मतलब इसको हम लोग बूस्टर के हेल्प से डिटोनेट करते हैं, बूस्टर से ब्लास्ट करेंगे, बूस्टर के हेल्प से इसको हम लोग डेटोनेट करते हैं। अमोनियम नाइट्रेट को हम लोग इस्तेमाल अगर करना चाहते हैं तो नाइट इसमें डीजल ऑयल या ऐसा कुछ मिलाते हैं, नाइट्रोग्लिसरीन, टीएनटी, डायरेक्टली इसको हम इस्तेमाल नहीं करते हैं। हाँ, बाकी इसमें हम आपको जब ए एन एफ ओ बताएंगे तो हम आपको बताएंगे। देखिए बहुत सारा चीज़ है, अभी हल्का हल्का आइडिया दे देते। एक आता है M N E N F O, ammonium nitrate fuel oil, यानी कि जब इसमें अमोनियम नाइट्रेट में हम डीजल मिला देंगे कुछ एक फिक्स रेशियो में तो अमोनियम नाइट्रेट फ्यूल्ड ऑयल हो जाता है। इसी तरह से एक आता है prilled A N F O, prilled A N F O. तो इसका भी क्या होता है, हम लोग अमोनियम नाइट्रेट में कुछ मेटेलिक पाउडर मिला देते हैं तो और ज़्यादा मजबूत हो जाता है। तो वो सब का सब आपका अमोनियम नाइट्रेट के बाद ही तो बनता है, अमोनियम नाइट्रेट में ही तो आप डीजल मिला रहे हैं। अमोनियम नाइट्रेट में डीजल मिलाने के बाद ए एन एफ ओ हो गया, उसमें अगर आप कोई मेटल का पाउडर मिलाएंगे तो प्रिल्ड ए एन एफ ओ हो गया। इसको आप लोग अगर अल्मोनियम पाउडर मिला देंगे तो अल्मोनाइज्ड ए एन एफ ओ हो गया। ऐसे कर करके इसका बहुत सारा अलग अलग फॉर्म है जो कि बनता ए एन सही है, अमोनियम नाइट्रेट से ही बनता है। ठीक है, चलिए तो इसको हम लिख देते हैं यार सिंपल भाषा में, अमोनियम नाइट्रेट से ही A N F O prilled A N F O aluminised A N F O बनता है।
चलो अब हमको लगता है कोई दरकार नहीं है बाकी डिटेल में लिखने का, इतना में तो आप समझ ही गए होंगे। अब इतना को पढ़ लीजिएगा। हाइग्रोस्कोपिक साल्ट होता है, पानी सोख लेता है, इसीलिए पानी वाला होल में इस्तेमाल नहीं करते। अमोनियम नाइट्रेट का बूस्टर से ब्लास्ट करेंगे। अमोनियम नाइट्रेट से ही N F O, prilled N F O, aluminised N F O सब बनता है। यहाँ तक आपका क्लियर है। अब मेरा जो क्वेश्चन है वो है क्वेश्चन नंबर फाइव, इसका आंसर आपको देना पड़ेगा, आप तुक्का भी मार सकते हैं। नेचर से इनमें से कौन सा बारूद बनता है? तो क्वेश्चन है कि नेचर से इनमें से कौन सा बारूद बनता है, यानी नेचर से, आज जी बिल्कुल आप सही सुन रहे हैं, नेचर से पत्ता लिए, पा-, पानी लिए, पौधा लिए, ये सब इधर उधर थोड़ा बहुत घास मिट्टी उट्टी लिए, उसको कुछ कुछ किए तो वो बारूद बन गया। आप सही सुन रहे हैं। और ये डीजे देशमुख का किताब में लिखा हुआ है, नेचर से बारूद बनता है। जी बिल्कुल नेचर से बारूद बनता है, नेचर से बारूद बनता है। इनमें से कौन सा बारूद है जिसको नेचर से बनाया जा सकता है? ऑप्शन दे रहे हैं आपको, आप टिक मारिए, किताब पढ़िए, जहां से भी बताइए, लेकिन बताइए। ऑप्शन है आपका सबसे पहला अमोनियम नाइट्रेट, दूसरा ऑप्शन है गन पाउडर, पूरा लिख देते हैं गन पाउडर, तीसरा ऑप्शन है ट्राई नाइट्रोटोलुइन और चौथा ऑप्शन है क्लॉडियन कॉटन। चलिए बिल्कुल आपको बताना है नेचर से इनमें से कौन सा बारूद बनता है। नेचर से, प्राकृतिक रूप से आपको थोड़ा बहुत लैब का जरूरत पड़ेगा, लेकिन प्राकृतिक चीज़ों को मिला के आप बारूद बना सकते हैं। बताइएगा क्या होगा। थोड़ा सा अटपटा लगेगा आपको सुन के, लेकिन ये आपका किताब में है, डीजे देशमुख साहब इसका एक्सपेरिमेंट करके रख चुके हैं, ऐसे ही उनका किताब बाईस साल से नहीं चल रहा है। तो आपको बताना है क्या होगा आंसर। फाइव का ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा। देखो इसका आंसर हो जाएगा क्लॉडियन कॉटन। क्लॉडियन कॉटन क्या होता है हम लोग उसी के बारे में पढ़ने वाले हैं। बड़ा ही मजेदार टॉपिक, बड़ा ही मजेदार चीज, तो चलिए सुनते हैं। Collodion cotton, what is collodion cotton, क्या होता है भाई? तो देखो यार बेसिकली सेल्यूलोज होता है एक चीज, सेल्यूलोज। सेल्यूलोज क्या होता है हम समझाते हैं और अच्छे से। आदमी गया धूप में बाहर, घूमा फिरा, थक गया, घर आया, घर आने के बाद बोला बाबू बहुत एनर्जी डाउन हो गया, थोड़ा ग्लूकोज घोल दो तो, तो ग्लूकोज पिया। ग्लूकोज पीने से क्या होता है, आदमी को एनर्जी मिलता है। क्या मिलता है? आदमी को एनर्जी मिलता है। इसी तरह से जो सेल्यूलोज होता है वो नेचर में पाया जाता है। पेड़ पौधा को जब एनर्जी का दरकार होता है तो वो सेल्यूलोज लेता है। क्या लेता है? सेल्यूलोज लेता है, ठीक है। और पेड़ पौधा में ही बहुत सारा टाइप का एसिड पाया जाता है, जैसे चींटी जो काटती है सर उसमें फॉर्मिक एसिड पाया जाता है, ठीक है। इसी तरह से एसिड, कुछ एसिड होते हैं जो कुछ nitric, nitric acid, nitric acid भी आपका नेचर में पाया जाता है। तो अगर सेल्यूलोज को, सेल्यूलोज को और नाइट्रिक एसिड का बीच में रिएक्शन करा दिया जाए तो एक हाई एक्सप्लोसिव बन जाएगा सर। जी बिल्कुल सही सुना आपने। क्या सुना? फिर से आपको रिपीट करते हैं। हम आपको बताएं कि जैसे आदमी को ग्लूकोज का जरूरत पड़ता है उसी तरह से पेड़ पौधा को सेल्यूलोज का जरूरत पड़ता है। सो सेल्यूलोज में हम क्या डाल दिए? सेल्यूलोज में हम डाल दिए नाइट्रिक एसिड। क्या डाल दिए? नाइट्रिक एसिड डाल दिए। ये आपका नेचर में मिल गया, ये आपका नेचर में मिल गया। ये दोनों को मिलने से क्या बन गया? हाई एक्सप्लोसिव सर। लो नहीं, लो नहीं, लो नहीं, high explosive, low high. Cellulose और नाइट्रिक एसिड को डाल देंगे तो इतना भयंकर विस्फोट होगा कि दूर दूर तक आपको दिखाई देगा। ये एक हाई एक्सप्लोसिव का उदाहरण है, क्लॉडियन कॉटन। लेकिन आप कहेंगे कि रेशियो क्या है? देखिए बताते हैं। जब कोई भी विद्वान आदमी किताब लिखते हैं, जैसे कि डीजे देशमुख साहब लिखे थे, एचपी सोनी साहब है, एलसी काकू साहब है, ए के गोराई साहब, ये सब जब किताब लिखते हैं तो उसमें बहुत सारा जब एक्सप्लोसिव चैप्टर को डिटेल में लिख रहे होते हैं तो उनको पता रहता है कि अगर हम यहाँ पे कंपोजिशन लिख दे, डीजे देशमुख साहब तो खुद एक्सपेरिमेंट किए तो उनको तो पता ही था कि सेलुलोज कितना कंपोजिशन में डालेंगे, नाइट्रिक एसिड कितना कंपोजिशन में डालेंगे तो हाई एक्सप्लोसिव बनेगा। लेकिन उन्होंने कंपोजिशन नहीं लिखा किताब। कारण, कारण ये है कि फिर कोई ना कोई इसका गलत इस्तेमाल कर सकता है, बहुत सारे सामाजिक तत्व हैं उसका गलत इस्तेमाल कर सकते हैं, इसीलिए यहाँ पे कंपोजिशन नहीं लिखा हुआ है। तो कंपोजिशन एग्जैक्ट रेशियो जो होता है वो नहीं लिखा हुआ है। तो अब आदमी एक्सपेरिमेंट करेगा तो कर सकता है, लेकिन कंपोजिशन नहीं दिया है। फिलहाल आप जान के चलिए, नाइट सेलुलोज और नाइट्रिक एसिड को मिला देने से हाई एक्सप्लोसिव बनता है। उसी एक्सप्लोसिव को कहते हैं क्लॉडियन कॉटन। क्या कहते हैं? क्लॉडियन कॉटन। तो क्लॉडियन कॉटन को एक बार फिर से रिपीट करते हैं। <clears throat> क्लॉडियन कॉटन, इसमें दो चीजें होती है, cellulose plus nitric acid. Nitric acid इसको मिलाने से क्या बनता है? एक हाई एक्सप्लोसिव बनता है। और यही हाई एक्सप्लोसिव क्या है? यही हाई एक्सप्लोसिव है आपका क्लॉडियन कॉटन, ठीक है। इसको सेफली हम लोग इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इसमें हम क्या करते हैं, गैल्वेनाइज्ड कर देते हैं, जेलेटनाइज्ड कर देते हैं, सॉरी जेलेटनाइज्ड कर देते हैं अगर इसको हम लोग <clears throat> सेफली हैंडल करना चाहते हैं, ठीक। तो क्लॉडियन कॉटन एक नेचुरल बारूद है, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> क्लोडियन कॉटन। अब आते हैं T N T. T N T बोले तो ट्राई नाइट्रोटोलुइन। ट्राई नाइट्रोटोलुइन ये बेसिकली रिएक्शन होता है किसके किसके बीच में, नाइट्रिक एसिड है प्लस बेंजीन है या फिर toluene. Toluene T O L U N E N E, हाँ बिल्कुल सही। <clears throat> ट्राईनाइट्रोटोलुइन, ट्राईनाइट्रोटोलुइन टी एन टी एक हाई एक्सप्लोसिव है। नाइट्रिक एसिड, बेंजीन या टोलुइन, दोनों में से कोई भी, बेंजीन डालो या टोलुइन डालो, है एक ही चीज़। थोड़ा सा स्पेलिंग पे माइंड मत कीजिएगा। नाइट्रिक एसिड में जब हम टोलुइन डाल दें या नाइट्रिक एसिड में बेंजीन डाल दें तो उस कंडीशन में आपका क्या बनता है, ट्राई नाइट्रोटोलुइन बनता है। ट्राई नाइट्रोटोलुइन बेसिकली एक हाई एक्सप्लोसिव है, ठीक है, और इसको हम लोग डेटोनेटर के हेल्प से हम लोग इस्तेमाल करते हैं। तो डेटोनेटर का हेल्प से इस्तेमाल करते हैं और जिसमें हम डेटोनेटर ना डाल के बूस्टर डाल के जलाते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, या डेटोनेटिंग फ्यूज डाल के जलाते हैं, बेसिकली हम लोग उसको बोलते हैं नॉन कैप सेंसिटिव। चलो यहाँ पे एक टर्म याद आ गया तो हम पढ़ाई देते हैं, कैप सेंसिटिव। कैप सेंसिटिव में बोला गया है cap sensitive can be blasted with the help of detonating fuse या डेटोनेटर, ठीक है, डेटोनेटर या डेटोनेटिंग फ्यूज, जिसमें हम डेटोनेटर या डेटोनेटिंग फ्यूज को डाल के डलाते हैं। Blasted with the help of detonator are said to be cap sensitive. A detonator has to be explosive or kept in intimate contact with such cap sensitive explosive can be blasted with the help of detonating fuse like cordex. Also, if close later on contact, the detonator fuse itself need to be detonated by detonator. An explosive which is not cap sensitive blasted by keeping in close contact with the booster itself and initiated by the detonating fuse. A cap non cap sensitive. चलो चलो दिमाग में आ गया, थोड़ा कभी कभी दिमाग से उतर जाता है, थोड़ा देखना पड़ता है। Non cap sensitive, non cap sensitive is also called booster sensitive. Cap sensitive का मतलब होता है जिसको हम डेटोनेटर या डेटोनेटिंग फ्यूज के हेल्प से, के हेल्प से डेटोनेट करते हैं या फिर जलाते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं कैप सेंसिटिव। और बूस्टर सेंसिटिव क्या होता है या नॉन कैप सेंसिटिव क्या होता है, जिसमें हम लोग बूस्टर डाल के जलाते हैं, जिसको हम लोग बूस्टर के हेल्प से जलाते हैं उसे कहते हैं, हेल्प से डेटोनेट करते हैं या जलाते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, उसे कहते हैं नॉन कैप सेंसिटिव। क्या कहते हैं, नॉन कैप सेंसिटिव। तो कैप सेंसिटिव और नॉन कैप सेंसिटिव सेंसिटिव क्या होता है समझिएगा। कैप सेंसिटिव और नॉन कैप सेंसिटिव क्या होता है समझिएगा।
तो हमने बताया कि कैप सेंसिटिव को आप क्या करते हैं, डेटोनेटर के हेल्प से जलाते हैं। किसके हेल्प से जलाते हैं? डेटोनेटर के हेल्प से जलाते हैं, तो उसको कहते हैं कैप सेंसिटिव। और जिसको आप बूस्टर के हेल्प से जलाते हैं उसको क्या कहते हैं, बूस्टर सेंसिटिव। ठीक है, यहाँ तक आगे आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। एग्जाम्पल में ammonium nitrate fuel fuel oil वाला जो है अमोनियम नाइट्रेट डीजल ऑयल है ना, फ्यूल ऑयल वाला, ये आपका नॉन कैप सेंसिटिव है, यानी बूस्टर डाल के इसको हम लोग जलाते हैं। एग्जाम्पल दे दिया गया है। ठीक है, ठीक, अब आते हैं हम लोग कुछ कुछ और भी टर्म पे आगे। चलो कोशिश करते हैं जितना हो सकता है हम ख़त्म करें, जितना हो सकता है। एक घंटा चौबीस मिनट, ओ माय गॉड, कोई बात नहीं भाई साहब, सब होता है, सब चलता है। बूस्टर देखो भैया, बूस्टर क्या होता है इसको समझते हैं। बोला गया है for effective detonation of some slurry explosive and ANFO mixture such as GN one, use of high detonation velocity booster is necessary. ICI India Limited Primex, Primex which is mixture of P T N, T N plus T N T. देखो मेरा दिमाग से उतर जाता है, इसलिए हमको देखना पड़ता है किताब। It is water resistance is a velocity of detonation सात हज़ार मीटर प्रति सेकेंड, सात हज़ार मीटर पर सेकेंड। ठीक है, तो देखो थोड़ा देर पहले जब हम बताए थे आपको तो सात हज़ार मीटर पर सेकंड हम प्राइमर को भी बताए थे। तो प्राइमर बोलो या प्राइमेक्स बोलो, उसी का एक कंपनी है, अलग कंपनी का प्राइमर प्राइमेक्स, ये दोनों का सात हज़ार मीटर प्रति सेकंड है। प्राइमेक्स में बेसिकली होता क्या है, पी टी एन होता है, P T N base charge और प्राइमरी चार्ज दोनों मिला के, है ना, तो ये दोनों मिला के होता है, ये सात हज़ार मीटर प्रति सेकंड होता है। वेट स्ट्रेंथ की अगर मैं बात करूँ तो 82 होता है। इसको हम लोग डेटोनेटिंग फ्यूज या डेटोनेटर कुछ भी डाल के जला सकते हैं बूस्टर को, तो या नहीं हम लोग बूस्टर डाल के जलाते हैं। तो बूस्टर में हम लोग किस में किसमें यूज़ करते हैं, बूस्टर हम लोग हाई एक्सप्लोसिव में यूज़ करते हैं, जैसे स्लरी हो गया, ए एन एफ ओ हो गया, इन जगह पे हम लोग बूस्टर डाल के यूज़ करते हैं। तो बूस्टर बेसिकली होता क्या है इसको समझते हैं। तो देखो यार बूस्टर क्या है, अभी मान लीजिए हम 2500 मीटर प्रति सेकंड के स्पीड से ब्लास्टिंग कर रहे हैं, तो हमको कम एनर्जी मिल रहा है, हम चाहते हैं हाई एक्सप्लोसिव मतलब भयंकर वाला, और मेरे पास उतना बारूद नहीं है या हमको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है या हार्ड स्टार्टा है, तो हम उस जगह पे बूस्टर डाल देंगे। बूस्टर डालने से 7000 मीटर प्रति सेकंड हो गया, तो बहुत ज़्यादा इसका वेव ट्रेवल करेगा, बहुत ज़्यादा तोड़-फोड़ करेगा, मतलब एक हाई एक्सप्लोसिव और भी ज़्यादा पावरफुल हो जाएगा। इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, बूस्टर डालते हैं। तो बूस्टर बेसिकली क्या है, जो पावर है उसको बढ़ा देता है, जो पावर है उसको बढ़ा देता है। ठीक है, तो इसी को हम लोग बोलते हैं बेसिकली बूस्टर। ठीक है, बहुत सारा बूस्टर के बारे में दिया है इसमें, पेंटोलाइट के बारे में भी दिया हुआ है, तो उतना डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है। प्राइमिक्स के बारे में आप खाली याद रखिएगा तो आपका काम चल जाएगा। Primex pellet, cast booster is not subsidise for substitute for the explosive charge. Okay, एक कास्ट बूस्टर क्या होता है समझ लो यार, फंस जाओगे। तो बूस्टर के बारे में हमने क्या बताया, बूस्टर क्या है, बूस्टर बेसिकली पावर देता है सर, पावर देता है, ठीक है। मान के चलिए कि एक्सप्लोसिव है, एक्सप्लोसिव से हमको भयंकर ब्लास्ट करना है, यानी हार्ड स्टार्टम ब्लास्ट करना है। तो हार्ड स्टार्टम ब्लास्ट करना है, मेरे पास थोड़ा सा एनर्जी कम पड़ रहा है, तो हम इसमें क्या करेंगे, बूस्टर डाल देंगे। बूस्टर डालने से और भी भयंकर धमाका होगा, भयंकर धमाका होगा, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं बूस्टर, ठीक है। इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं बूस्टर। तो जनरली हम लोग जिसको डीप होल में ब्लास्ट करते हैं उसको हम लोग बोलते हैं कास्ट बूस्टर, कास्ट बूस्टर कहते हैं। डीप होल ब्लास्टिंग में हम लोग जिसको इस्तेमाल करते हैं उसको हम लोग डीप होल, लार्ज होल वाला में इस्तेमाल करते हैं, उसको कास्ट बूस्टर जनरली हम कहते हैं, ठीक है। चलिए, बूस्टर को हम लोग कैसे बांधते हैं ये सब लिखा हुआ है किताब में। तो देखो बूस्टर में दो ठो छेदा होता है, हम क्या करते हैं, एक ठो जो डेटोनेटिंग कोडवा है उसको इधर से लाते हैं और इधर से पार करके यहाँ गांठ लगा के बांध देते हैं। तो ऐसे करके हम बांध देते हैं। बेसिकली यही सब लिखा हुआ है किताब में, ठीक है। आप पढ़िएगा तो आपको पूरा डिटेल में समझ में आएगा। डीप होल ब्लास्टिंग का बात अगर हम किए हैं, डीप होल ब्लास्टिंग, तो इसके बारे में आपको पता ही होगा, नहीं फिर बता देते हैं। तीन मीटर से ज़्यादा होल जब हम ब्लास्ट करते हैं डीप, यानी कि होल को जब ब्लास्ट कर रहे हैं वो तीन मीटर से ज़्यादा लंबा होल है, तो उसको हम लोग डीप होल ब्लास्टिंग कहते हैं। डीप होल ब्लास्टिंग में बहुत सारा नियम कानून इंप्लीमेंट हो जाता है और उस कंडीशन में हमको अलग अलग बारूद का इस्तेमाल करना पड़ता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बाकी ओसीजी के बारे में हम बता चुके हैं आपको। ओसीजी को बोलते हैं ओपन कास्ट जिलेटिन, एक बूस्टर का ही प्रकार है ओसीजी। इसका होता है 6000 मीटर प्रति सेकंड। तो ये तो पूरा याद कर ही लीजिएगा, ये जो वेलोसिटी ऑफ डेटोनेशन है इसको एकदम अच्छे से याद कर लीजिएगा, ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। चलिए एक बार मैं देख लेता हूँ, कुछ छूट तो नहीं रहा है, मुझे देखना पड़ेगा क्योंकि टाइम हो गया काफ़ी। For effective detonation of some slurry explosive and ANFO mixture such GN1, use of high explosive detonation velocity बता चुके हैं। ICI India limited manufacture booster with the trade name Primex. Primex के बारे में हल्का आइडिया आपको दे दिया। PTN S A water resistance है जो वेलोसिटी ऑफ डेटोनेशन सात हज़ार मीटर प्रति second, weight eighty two, detonated by detonated जो डेटोनेटर आइडियल भी बनाता है। पेंटोलाइट स्पेसिफिक ग्रेविटी इतना है। बारूद डेटोनेटर के बारे, बूस्टर के बारे में अलग से कोई कंपनी के बारे में जान के फ़ायदा नहीं है।
Premix is cast in cylindrical pellets provided with two holes, जो हम आपको बताएं अभी कि दो से तरिया पार करके बांधते हैं, बस यही इंग्लिश में लिख दिया तो मज़ा आ रहा देख के। For priming a detonating fuse is threaded through the two holes in premix pellet and not tied. This assembly is then inserted into the cartridge of slurry mouth retied by the wire lowering of prime. यही बांधा कैसे, यही लिखा हुआ है जो मैंने बताया। A cast booster is not a substitute for the explosive charge. It may be compared with very powerful detonator of large size and preferred for deep large deep hole blasting, जो मैंने आपको बताया अभी थोड़ा देर पहले। During use, a cast booster is noted to the detonating fuse for the placement of bottom of the uh, blast hole and additional booster thread in the same detonating fuse so that their position coincide with the level of hard rock and when it infuse blasting. After lowering the booster by the detonating fuse, an based site mixed or plant mixed slurry is poured and pumped with the slurry explosive. कुल मिलाकर के बोला है, देखो क्या बोला है, हल्का फुल्का पॉइंट छूट गया था, चलो बता देते हैं। एक तो होल है, ये होलवा में आप क्या किए हैं, होलवा में आप बारूदवा लटका दिए हैं, डेटोनेटर को ऐसे डाल के, जो बूस्टर था बूस्टर को डाल के ऐसे लटका दिए। लटकाने के बाद अब आप बारूद भरने का काम कीजिएगा, अब इसके ऊपर में बारूद भरिएगा, ठीक है। तो बस यही लिखा है। पहले हम लोग क्या करेंगे, जो बूस्टर होता है, बूस्टर में दो ठो छेदा होता है, दोनों छेदवा से हम तार को पार करेंगे, एगो छेदा से ऐसे पार करेंगे और ऐसे करके यहाँ गांठ लगा देंगे। इसके बाद इसको हम लटका देंगे इस होल में। जब हम लटकाएंगे तो हम कोशिश करेंगे कि ये डीप तल्ली से पूरी तरह से टच ना हो और ज़्यादा ऊपर भी ना रहे, यानी कि ये नीचे के पोर्शन में कवर करे, ताकि नीचे में सबसे ज़्यादा चार्ज का ज़रूरत पड़ता है, नीचे में चार्ज कंसंट्रेटेड होना चाहिए ताकि वो ज़्यादा अच्छे से ब्लास्टिंग कर पाए। सेंटर पॉइंट यहाँ पे होता है क्योंकि यहाँ पे दो फेस निकल जाता है, साइड में भी और बीच में भी, तीन साइड इसका हो जाता है, जनरली सबका दो साइड होता है, इसीलिए, ठीक है। चलो तो यही सब लिखा हुआ था, ओके। बाकी तो मैंने बता ही दिया है, ठीक है। अगला क्लास से अब कुछ बारूद के बारे में पढ़ेंगे, A N F O ammonium nitrate fuel oil के बारे में, फिर आपका स्लरी एक्सप्लोसिव के बारे में, ठीक है। और देन आपका कुछ और भी बारूद होगा तो इमल्सन होगा, इमल्सन है ना। स्लरी के बारे में जब हम पढ़ेंगे तो ऑब्वियस सी बात है साइड मिक्स स्लरी के बारे में पढ़ लेंगे। इमल्सन पढ़ेंगे तो एस एम ई यानी साइड मिक्स्ड इमल्सन के बारे में पढ़ लेंगे, ठीक है। फिर ए एन एफ ओ पढ़ेंगे तो हम लोग इसके साथ में कुछ और भी है होता है हेवी एन एफ ओ, ये क्या होता है ये हम पढ़ लेंगे। और देन अगला क्लास में फिर परमिटेड बारूद के बारे में हम आपको बताएंगे कि परमिटेड एक्सप्लोसिव क्या क्या होता है, कैसे कैसे वो आ, बनाया जाता है, सीथेड नॉन सीथेड। फिर कुछ कंपनीज़ के बारे में हल्का आइडिया आपको दूंगा कि कौन कौन सी कंपनीज है जो जनरली बारूद बनाती है, ठीक है। फिर डेटोनेटर पे हमको आना पड़ेगा, डेटोनेटर क्या होता है, कितने टाइप का होता है, डेटोनेटिंग फ्यूज़ क्या होता है, डेटोनेटिंग कोड क्या होता है, ठीक है। तो ये सब हल्का आपको आइडिया कोशिश रहेगा। सेफ्टी फ्यूज़ क्या होता है, नॉनेल क्या होता है। चलो तो ये वाला हम कोशिश करेंगे अगला क्लास में देने का। अभी वैसे बारह बजने वाला है, दो मिनट बाकी है, तो चलो ठीक है, भूत निकलने का टाइम हो गया है, दो मिनट बाकी निकल जाएगा। तो आज का क्लास इतना ही रखते हैं, आप लोग भी क्लास अच्छे से कीजिएगा, ठीक है। चलिए, जस्ट जोकिंग। देखो एक्सप्लोसिव वाला जो चैप्टर है उसके लिए मेरा कुछ सजेशन है कि एक्सप्लोसिव चैप्टर आप जब कीजिएगा इस वीडियो को तो किताब को अपने सामने रखिएगा और जब कॉपी भी अपने सामने रखिएगा, कलम कॉपी, और जैसे जैसे हम आपको पढ़ाते जा रहे हैं कोशिश कीजिएगा वो सबको नोट करते जाएं, या फिर अगर नोट नहीं कर सकते तो किताब रखिए और मेरे पढ़ाने के बाद फिर से किताब को पढ़िए और अंडरलाइन करते जाइए। उससे क्या होगा, उससे आप, आपका जो पढ़ाए हैं अच्छे से रिवीजन हो जाएगा और पॉइंट दिमाग में बैठ जाएगा। और पॉइंट दिमाग में बैठना बहुत ज़रूरी है, खासकर एक्सप्लोसिव चैप्टर का। चलिए मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए keep watching, keep supporting, till then जय हिंद।